आज का देखिए हमारा पहला नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित तत्वों में से किसका परमाणु द्रव्यमान सबसे कम होता है? हीलियम, नाइट्रोजन, लिथियम और हाइड्रोजन, ये चार ऑप्शन आपको दिए गए। सबसे पहले आप लोग प्रयास कीजिए और वीडियो के लास्ट में पूरी ईमानदारी के साथ बताइएगा इन सभी प्रश्नों में से आप लोग कितने पे सही कर पा रहे हैं। देखिए परमाणु द्रव्यमान की बात करेंगे तो हीलियम का चार होता है, नाइट्रोजन का चौदह होता है और लिथियम का सात होता है और आपका हाइड्रोजन का एक होता है। तो सबसे कम की बात करेंगे तो हाइड्रोजन का जो परमाणु द्रव्यमान होगा वो सबसे कम होगा। परमाणु क्रमांक नीचे लिखा होता है और परमाणु द्रव्यमान जो होता है वो ऊपर की ओर लिखा जाता है, इसलिए हाइड्रोजन को हम लोग किस प्रकार से लिखते हैं, इस प्रकार से लिखते हैं। जो ऊपर लिखी हुई संख्या होती है उसका परमाणु द्रव्यमान होती है, इसलिए हाइड्रोजन का सबसे कम एक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए हमारा दूसरा नंबर क्वेश्चन है, वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और कीजिएगा। गति का पहला समीकरण किसके किसके बीच में संबंध को दर्शाता है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। मैंने कई बार आपको गति के तीनों नियम के बीच में संबंध को बताया है। आज फिर से एक बार आपको बता देता हूं। सबसे पहले गति का पहली समीकरण क्या होता है? V बराबर u प्लस ए टी होता है या फिर जी टी लिख सकते हैं। A यहाँ पर भी त्वरण होता है, g भी त्वरण होता है, लेकिन जो पहला समीकरण होता है वो वेग और समय के बीच में संबंध को दर्शाता है, इसलिए कौन सा ऑप्शन सही होगा? वेग और समय वाला दूसरा ऑप्शन सही होगा। आप चलते हैं दूसरे समीकरण के ऊपर। S बराबर U T plus half A T square या फिर जी टी स्क्वायर लिख लीजिए। ये क्या करता है? स्थिति और समय के बीच में संबंध को दर्शाता है। कहां पर लिखा गया स्थिति और समय? ये लास्ट वाले ऑप्शन में। तो ये दूसरे समीकरण का संबंध है, ठीक है। अब क्या करते हैं, तीसरे समीकरण के ऊपर चलते हैं। वी स्क्वायर बराबर होता है U square plus two G S होता है या फिर टू ए एस होता है। अब यहां पर क्या होता है, वेग और विस्थापन के बीच में जो संबंध होता है वो तीसरा समीकरण दिखाता है। तो कहां पर लिखा गया वेग और स्थिति, वेग और स्थिति पहले वाले ऑप्शन में। तो तीनों ऑप्शन आपको मिलेंगे, ठीक है। तो पहचानिएगा कि पहला संबंध किसका है, दूसरा किसका है, तीसरा किसका है, ये आपको हर बार याद रखना पड़ेगा। आज का देखिए हमारा तीसरा नंबर क्वेश्चन है, चंद्रमा पर जी का मान पृथ्वी पर जी के मान का एक बटे छठवां हिस्सा है, ये आप सबको मालूम है। यदि कोई व्यक्ति पृथ्वी पर डेढ़ मीटर ऊंचा उछलता है तो वह चंद्रमा पर कितना उछल सकता है? तो ऑप्शन ले लीजिए पहले, nine metre, four point five metre, six metre या फिर सेवन पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। चलिए प्रयास कीजिए समझने का कि अगर चंद्रमा पर जो त्वरण होता है वो वन बाई सिक्स होता है, मतलब कि एक बटे छह गुना कम होता है। पृथ्वी पर क्या करेगा, एक बटे पांच मीटर जो है वो उछल रहा है, मतलब कि ग्रेविटेशन फोर्स यहां पर ज्यादा है। अगर आप उछलने की कोशिश करेंगे तो तुरंत नीचे आ जा रहे हैं। लेकिन चंद्रमा पर क्या एक बटे छह, तो उसका छह गुना ज्यादा वो उछलेगा। पंद्रह छक्का नब्बे, नाइन मीटर, यहां पर अगर डेढ़ मीटर उछल रहा है तो वहां पर छह गुना जाकर के नौ मीटर होगा, तो नौ मीटर चंद्रमा पर उछलेगा क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स वहां पर कम है। अगर ज्यादा होता यहाँ के आपके ग्रेविटेशन फोर्स से ज्यादा होता तो डेढ़ मीटर से कम उछलता, लेकिन कम है तो वो ज्यादा उछलेगा, नाइन मीटर जो होगा इसका सही उत्तर होगा। देखिए चौथा नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान बने उत्पाद का नाम बताइए। स्टार्च, जल और ऑक्सीजन, स्टार्च और ऑक्सीजन, ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन, ग्लूकोज और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ठीक है। बहुत बार आता है क्वेश्चन और आप लोग तैयार रहिएगा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया या फिर प्रकाश संश्लेषण का रिएक्शन काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखिए पेड़ पौधे क्या करते हैं, जो हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं उसको लेते हैं, तो CO2 को लेते हैं और पानी साथ में लेते हैं। पानी बहुत जरूरी है अगर प्रकाश संश्लेषण क्रिया करानी है। इसके बाद में सूर्य का प्रकाश लेते हैं, सूर्य का प्रकाश और क्लोरोफिल, जो पत्तियों में क्लोरोफिल होता है उसके कारण क्या होता है, खाना बनाते हैं पेड़ पौधे, जिसे हम लोग प्रकाश संश्लेषण की, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। अब उत्पाद कौन कौन से बनते हैं, ये तो क्या हो गया, इन चीजों की हमें जरूरत है, लेकिन बनेगा क्या क्या ये आपको समझना पड़ेगा। तो सबसे पहले ग्लूकोज बनता है, सी सिक्स एच बारह और ओ सिक्स, ये बनता है ग्लूकोज, ठीक है, एक हमें मिल गया। दूसरा बनता है ऑक्सीजन, जिसे हम लोग लेते हैं, ऑक्सीजन को हम लोग लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, तो कार्बन डाइऑक्साइड लेकर के वो ऑक्सीजन को निकालते हैं पेड़ पौधे, तो ऑक्सीजन। उसके बाद जो अतिरिक्त, अतिरिक्त मात्रा में जो जल होता है वो निकल जाता है। तो क्या क्या निकला, ग्लूकोज, जल और ऑक्सीजन। तो कहां पर लिखा गया है ये, ये तीसरे वाले ऑप्शन में लिखा गया, ठीक है, इसको आप लोग याद रखिएगा रिएक्शन को। और एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में और पूछा जाता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा कि किस रंग के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण क्रिया सबसे तेजी से होती है, किस रंग के प्रकाश में। जैसे आपका विविग्रो करल होते हैं ना कलर, उसमें क्या होता है कि सबसे ज्यादा जो होता है प्रकाश संश्लेषण वो रेड कलर में होता है, याद रख लीजिएगा। अगर कहीं पर रेड कलर है तो प्रकाश संश्लेषण क्रिया जो होगी उसमें सबसे तेज होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन है, पॉइंट वन के जी वजन की एक गेंद को स्थिर स्थिति से गिराया जाता है। जब दो मीटर की दूरी गिरती है तो गुरुत्वाकर्षण बल से लगने वाला कार्य इस पर आपको बताना है, ठीक है। चलिए ऑप्शन है आपके पास में 1.96, 0.98 जूल, माइनस में 0.98 या फिर माइनस में 1.96, ठीक है। अब समझिएगा माइनस और प्लस क्यों दिया गया है। देखिए जब वस्तु को हम ऊपर की ओर ले जाएंगे तो निगेटिव कार्य होता है, अगर नीचे की ओर गिर रही है तो पॉजिटिव होगा, ठीक है। अब देखिए कार्य पूछा गया, कार्य क्या होता है, W बराबर F इंटू एस होता है। F क्या होता है, mg होता है। S क्या होता है, विस्थापन होता है, तो H लिख लीजिए। तो W बराबर mgh लगा दीजिए। mg क्या हो जाएगा हमारा, M I point one, G हमको कितना दे रखा है 9.8, इसको ध्यान दीजिएगा 9.8 है कि 10 दिया गया, अगर दिया गया है तो आप लोग मान लीजिएगा। इसके बाद विस्थापन कितना हो रहा है दो, अब मल्टीपल कर लीजिए इसका, 1.96 जूल ये उत्तर आएगा, ठीक है। 1.96 जूल जो होगा वो पॉजिटिव में उत्तर आएगा, क्योंकि जी जो हमारा है नीचे की ओर लग रहा है, नीचे की ओर लगेगा तो पॉजिटिव लिखना है। अगर ऊपर की ओर हम किसी वस्तु को फेंक रहे होते हैं, फिर किया गया कार्य पूछा तो जी हमको निगेटिव में रखना होता, तो उत्तर कितने किसमें आता, निगेटिव में आता। ये बातों का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए छठवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, ठीक है। प्रयास कीजिए बताने का कि कौन सा गलत कथन आपको गलत लग रहा है। ठोस पदार्थ कठोर होते हैं या फिर ठोस पदार्थों का आकार अनिश्चित होता है। अगर चारों ऑप्शनों को आप लोग पढ़ रहे होंगे तो ठोस पदार्थों का जो आकार होता है वो अनिश्चित होता है, ये गलत है, ठीक है, क्योंकि ठोस पदार्थों का आकार जो होता है वो निश्चित होता है। तो यहाँ पर अनिश्चित की जगह पर निश्चित लिखता तो सही होता। तो गलत क्या है यहाँ पर, गलत पूछा गया आपसे, दूसरा वाला जो ऑप्शन होगा गलत होगा। आज का देखिए हमारा सातवां नंबर क्वेश्चन है, ध्वनि की पिच किस पर निर्भर करती है, तरंग दैर्ध्य पर, आयाम पर, लय पर या फिर आवृत्ति पर, ठीक है। ध्वनि के तीन गुण होते हैं, पहला तो इंटेंसिटी होती है, मतलब कि लाउडनेस होती है, दूसरा पिच या फिर तारत्व कहते हैं हम लोग हिंदी में, और तीसरा होता है क्वालिटी मतलब गुणता। तो ध्वनि की पिच जो होती है वो किस पर निर्भर करती है, आवृत्ति पर निर्भर करती है। जैसे जैसे उसका तारत्व बढ़ता है वैसे वैसे आवृत्ति भी बढ़ती है। तो याद रखिएगा जैसे जैसे आवृत्ति बढ़ेगी वैसे वैसे तारत्व या फिर उसके पिच को बढ़ेगी। जैसे कि बच्चों और स्त्रियों की आवाज जो होती है वो पतली होती है क्योंकि उसमें तारत्व जो होता है अधिक होता है। पुरुषों की आवाज मोटी होती है क्योंकि उसमें तारत्व जो होता है कम होता है। चिड़िया जब चहचहाती है, मच्छर जब बुनबुनाता है तो इन्हें काफी दूर तक सुनाई पड़ता है क्योंकि उसकी पिच जो होती है वो बहुत ज्यादा होती है। अगर हम बात करते हैं शेर दहाड़ रहा है, तो शेर दहाड़ रहा है तो उसकी लाउडनेस जो है वो ज्यादा है, लेकिन पिच जो तारत्व है वो कम है। वहीं पर अगर मच्छर बुनबुना रहा है तो उसका तारत्व जो है वो ज्यादा है शेर की दहाड़ से। तो याद रखिएगा जो इंटेंसिटी होती है, लाउडनेस होती है, वो पिच पर निर्भर नहीं करती है, ठीक है। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, आवृत्ति जो होती है ध्वनि की पिच पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए आठवां नंबर क्वेश्चन है, न्यूटन द्वारा गति की निम्नलिखित शाखाओं में से किसका आविष्कार किया गया था, ठीक है। न्यूटन ने जो आपकी गणित की शाखाएं होती हैं, बीज गणित, ट्रिग्नोमेट्री और ज्योमेट्री, लॉजिकल और कैलकुलस, इन चार किताबें आपको दी गई गणित की, और बताइए किसका आविष्कार जो है न्यूटन ने किया था। इसका सही उत्तर होगा कैलकुलस। कैलकुलस जिसमें समाकलन और अवकलन होता है, आपने इंटरमीडिएट में पढ़ी होगी। जब आप लोग पढ़ते रहोगे तो क्या पता छह किताबें चलती थी, छह किताबों में मैथ की ग्यारह और बारह में तीन तीन किताबें पढ़नी होती थी। स्टैटिक होती थी, डायनामिक, डायनामिक और फिर ट्रिग्नोमेट्री, कैलकुलस, अलजेब्रा, ज्योमेट्री, इस प्रकार करके छह किताबें होती थी। तो कैलकुलस जो थी इसकी खोज जो है इसका आविष्कार न्यूटन ने किया था, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अभी तो दो किताबें मिला दी गई हैं, दो ही किताबें, एक किताब इंटर में पढ़नी है, उसके बाद एक, एक, एक किताब आपको जाकर के ग्यारह में पढ़नी होती है।
देखिए नौवां नंबर क्वेश्चन है, किसी कार्बन का परमाणविक द्रव्यमान 12 है, ठीक है, कार्बन का परमाणविक द्रव्यमान 12 ही होता है, हीलियम का 4 है। प्रत्येक तत्व के एक मोल के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ठीक है, अब चारों कथन को आपको पढ़ना है और बताना है क्या सही लग रहा है आपको, ठीक है, प्रयास कीजिए पढ़ने का और मैं आपको उत्तर बता देता हूं। इसका सही ऑप्शन होगा तीसरा, कार्बन का एक मोल में और हीलियम के एक मोल में परमाणु जो परमाणुओं की संख्या होती है वो समान होती है, जो आवागाड्रो नंबर होता है 6.022 10 की पावर 23, इतने ही परमाणुओं की संख्या होती है। अगर कार्बन का भी एक मोल ले लेंगे और हीलियम के भी एक मोल में, तो सही ऑप्शन क्या होगा? तीसरा वाला विकल्प जो होगा वो सबसे सही उत्तर होगा। देखिए दसवां नंबर क्वेश्चन है, हीलियम को छोड़कर सभी नोबल गैसों में बाहरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? ठीक है, हीलियम को छोड़ देना है क्योंकि हीलियम सबसे पहले आता है, उसको छोड़ करके पूछा जा रहा है आपसे। हीलियम का परमाणु क्रमांक होता है दो, तो उसके बाह्य कोश में मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन हीलियम को छोड़ देना है। अब बाकी नोबल गैसों की बात करना है, नियान, आर्गन जितनी भी होती हैं वो सारे के सारे उनके बाह्य कोश में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं तभी वो अक्रिय होती हैं। ऑक्टेट उनका जो होता है पूरा भरा होता है, जब पूरा भरा होगा तो किसी से क्रिया नहीं करेंगे। अगर खाली होता है या फिर ज्यादा होती तो देने का प्रयास करते हैं, फिर लेने का प्रयास करते हैं, लेकिन आठ हैं इसलिए स्टेबल हैं, इसलिए नोबल गैस या भी अक्रिय गैस कहलाती है। तो क्या सही उत्तर होगा? आठ सही उत्तर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, जब प्रकाश की एक किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर यात्रा करती है तो यह किस दिशा की ओर मुड़ती है? ठीक है, सघन से विरल की ओर जा रहे हैं। ठीक है, पहचानिएगा, चारों ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूं, इनको चारों को पढ़िए। और किरण कहां से जा रही है? सघन से विरल की ओर जा रही है। मतलब पहले भीड़ भाड़ वाले इलाके में थी, अभी क्या है? रेयर, मतलब कि क्या हो रहा है, बिल्कुल से सिंपल सा इलाके में जा रही है। तो क्या सही उत्तर होगा? अभिलंब से दूर हट जाएगी और गति बढ़ जाएगी। गति तो बढ़ेगी क्योंकि कहां पर थी पहले? सघन माध्यम थी, अब विरल माध्यम में जा रही है। इस प्रकार से किरण है, ये आपका अभिलंब हो गया, तो किरण जाएगी अभिलंब से दूर हट जाएगी, जाना चाहिए था ऐसे, लेकिन दूर हट जाएगी और गति जो है उसकी बढ़ जाएगी। ठीक है, इस प्रकार से याद रखिएगा आप लोग, आपसे कंफ्यूज करा देता है कभी कभी। रेयर से क्या करेगा, डेंस से पूछ लेगा, डेंस से रेयर, तो दोनों को याद रखना है। अगर विरल से सघन की ओर आएगी तो अभिलंब की ओर झुकेगी। ठीक है, प्रयास कीजिएगा समझने का इसको। देखिए बारह नंबर क्वेश्चन है, चार मीटर पर सेकंड के वेग के साथ स्थानांतरित होने वाली पॉइंट फाइव के जी वाली गेंद की गतिज ऊर्जा आपको बतानी है। ठीक है, चलिए बता सकते हैं आप लोग, ऑप्शन भी ले लीजिए, बारह है, चार है, आठ है, सोलह है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। क्या पूछा जा रहा है? गतिज ऊर्जा पूछी जा रही है। गतिज ऊर्जा का फार्मूला क्या होता है? एक बटे दो एम वी स्क्वायर होता है। एम क्या होता है? मास होता है, वे वेलोसिटी होती है। एक बटे दो, एम दिया गया है पॉइंट फाइव, वेलोसिटी दी गई है चार मीटर पर सेकंड जो कि सही दी गई है। चार चौको सोलह कर लीजिएगा, सोलह पंचे अस्सी होता है और एक दशमलव लग जाएगा तो आठ बचेगा यहाँ पर, आठ का आधा कर दीजिएगा चार आएगा, चार जूल जो होगा वो इसका सही उत्तर होगा। इस प्रकार के क्वेश्चन सिंपल होते हैं, लेकिन अगर फार्मूले आपको याद हैं तो आप कर सकते हैं। बहुत से लोगों की साइज बहुत वीक होती है तो फिर उनको ये प्रश्न भी कठिन लगता है। मैंने आपको कई बार प्रैक्टिस करा दी है, अब तो आपको याद हो गया होगा गतिज ऊर्जा का formula one by two M V square होता है और स्थितिज ऊर्जा का जो फार्मूला होता है एम जी एच होता है। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, फूलों वाले किस पौधों में पत्तियों के मार्जिन की दरों में कलिकाएं पैदा होती है? केला होता है, ब्रायोफाइलम, ब्रायोफाइटा या फिर गुलाब का फूल। ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, बताइएगा। तो इसका सही उत्तर होगा ब्रायोफाइलम। ये बढ़िया क्वेश्चन है। इसमें क्या होता है, ब्रायोफाइलम में ऐसा होता है कि जो पौधे होते हैं उनकी पत्तियों में से दूसरा पेड़ निकलना स्टार्ट हो जाता है, कलियां निकलती हैं, फिर धीरे धीरे वो पेड़ में परिवर्तित हो जाता है, तो उनकी पत्तियों से ही होता है। तो ब्रायोफाइलम जो होगा इसका सही उत्तर होगा। देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन है, बहुविखंडन किसके द्वारा होता है? यह बहुविखंडन द्वारा कौन उत्पन्न होता है? राइजोपस, खमीर, प्लेनेरिया या फिर प्लाज्मोडियम। ठीक है, चार ऑप्शन है और यहां पर आपसे अमीबा को हटा लिया गया और प्लाज्मोडियम को डाल दिया गया। तो बहुविखंडन से अमीबा भी होता है और प्लाज्मोडियम भी होता है, दोनों को आपको याद रखना है। ठीक है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा फूल के केंद्र में मौजूद होता है? बादल, पंखुड़ियां, अंडप या फिर पुष्प केसर। प्रयास कीजिए बताने का, फूल के केंद्र में क्या होता है? फूल के केंद्र पर क्या होगा? अंडा भी होता है। ठीक है, सबको मालूम है अंडा होता है, लास्ट वो फूल के केंद्र में पूछा गया तो सेंटर में अंडप होता है। सोलह नंबर प्रश्न है, जब किसी संकुचित स्लिंकी को छोड़ा जाता है तो स्थिति ऊर्जा किस रूप में चेंज हो जाती है? अभी क्या था, कोई स्प्रिंग थी उसको संकुचित कर लिया था, छोड़ दिया गया तो स्प्रिंग क्या होगी, अपनी उसी अवस्था में आ जाएगी, थोड़ा दूर तक पहले जाएगी, तो स्थिति ऊर्जा क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो जाएगी। तो कौन सा उत्तर सही होगा? पहला वाला उत्तर सही होगा। देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है, ध्वनि हवा में 333 मीटर पर सेकंड की चाल से यात्रा करती है। इस प्रकार एक सेकंड में 333 मीटर की दूरी किसके द्वारा तय की जाती है? स्रोत के द्वारा, कण के द्वारा, रिसीवर के द्वारा या फिर अशांति जिसे हम लोग कहते हैं डिस्टर्बेंस के कारण। ठीक है, बताइए क्या सही लग रहा है आपको चारों उत्तरों में से?
इसका सही उत्तर होगा अशांति, जिसे हम लोग डिस्टर्बेंस कहते हैं। जो डिस्टर्बेंस होता है वही जो होता है वो ध्वनि तरंगों को आगे की ओर ले जाता है। पीछे से आपने फोर्स दिया, कणों ने कंपन किया, कणों ने आगे वाले को जो डिस्टर्बेंस था, जो अशांति थी, उसको प्रदान किया, तो कण गति नहीं कर रहे हैं। डिस्टर्बेंस जो आपने फोर्स से लगा करके डिस्टर्बेंस या फिर अशांति जो पैदा की है, उसके कारण जो होता है ध्वनि 333 मीटर की दूरी तय करती है। देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा परजीवी के रूप में पौधों से पोषण प्राप्त करता है? परजीवी जो होता है जो दूसरे पर आश्रित होता है, जैसे मनुष्य भी एक परजीवी है। अब यहां पर देखिए क्या पूछा जा रहा है आपसे, परजीवी के रूप में पौधों से कौन पोषण प्राप्त करता है? जू या फिर ब्रायोफाइलम या फिर कास्कुटा, मलेरिया का परजीवी। बताइए कौन जो होता है पौधे से प्राप्त करता है? तो पौधों से जो प्राप्त करेगा वह कैस्कुटा होता है, जिसे हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, अमरबेल कहते हैं। अमरबेल पीली कलर की होती है और जिस भी पौधे पर लगती है उस पर क्या होता है, परजीवी होती है, उसी पर आश्रित होती है। उसके जो पोषक तत्व होते हैं वो लताओं के रूप में ये फैलती जाती है, इसमें पत्तियां नहीं होती है। ये क्या करती है, फैलती जाती है और चारों तरफ से पेड़ को जकड़ लेती है। अगर इनकी मात्रा ज्यादा हो गई तो पेड़ को अस्तित्व को खत्म कर देती है ये, ठीक है। तो क्या होगा, ये परजीवी है। और पौधे के रूप में पूछा था, जू तो क्या करती है, जू तो मानव के ऊपर लगती है, फिर आपके जो जानवर होते हैं उनके ऊपर लगती है। तो सिर्फ आपसे पेड़ों पर पूछा गया तो पेड़ों पर बताना है कैस्कुटा, जिसे हम लोग अमर बेल भी कहते हैं, हिंदी में लिखा हुआ आ सकता है। देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, रासायनिक गुणों में से मेंडलीफ ने निम्नलिखित तत्वों द्वारा कौन से यौगिकों पर ध्यान केंद्रित किया था? बताइए किन किन तत्वों के जो यौगिक बन रहे थे उस पर मेंडलीफ ने ध्यान केंद्रित किया था? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, कार्बन और सोडियम, हाइड्रोजन और सोडियम या फिर कार्बन और हाइड्रोजन। इसका सही उत्तर होगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के जो कंपाउंड बन रहे थे उन्हीं पर मेंडलीफ ने अपना फोकस किया था। तो क्या सही उत्तर होगा? पहला वाला सही उत्तर होगा। देखिए 20 नंबर क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस का उपयोग किया जाता है? ऑक्सीजन का, नाइट्रोजन का, हाइड्रोजन का या फिर क्लोरीन का। ठीक है, प्रयास कीजिए समझने का, और काफी बार ये क्वेश्चन आया है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोग के लिए। इसका सही उत्तर होगा नाइट्रोजन। देखिए खाद्य पदार्थ जैसे कि आपने चिप्स देखी होगी, जो चिप्स आती है उसकी जो पैकेट होती है उसमें हवा भरी होती है। हवा में क्या होता है, नाइट्रोजन होता है। नाइट्रोजन क्या करता है, जो उसमें नमी आ जाती है उसको कम करता है। आपने देखा होगा चिप्स की जो हवा होती है निकल जाती है तो वो चिप्स में क्या होता है, नमी आ जाती है। तो नमी आ जाती है, उस नमी को रोकने के लिए नाइट्रोजन गैस का प्रयोग किया जाता है उसके अंदर भरने के लिए, ठीक है। इस प्रकार में क्वेश्चन आपके आरआरबी जेई में आया हुआ है कि जो चिप्स की पैकेट होती है उसमें कौन सी गैस भरी होती है, तो वहां पर भी क्या सही करना है आपको, नाइट्रोजन सही करना है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि जो आप पेप्सी की बोतल को खोलते हैं तो कौन सी गैस बाहर निकलती है। मैंने एक बार आपसे पूछा था और काफी लोगों ने सही उत्तर दिया था, लेकिन आपके एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप लोग तैयार रहिएगा सही करने के लिए और कमेंट बॉक्स में एक बार सोच करके बताइएगा। देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, ऊतक क्या होते हैं, ठीक है, टिश्यू क्या होते हैं। चार ऑप्शन है और इनको देखिए और समझिए कि टिश्यू क्या होते हैं। पूरा रूप दिया गया है आपको, अगर आप पढ़ पा रहे हैं तो इसको पढ़िए, क्योंकि चारों ऑप्शनों को हम पढ़ेंगे तो काफी समय लगेगा। आप पढ़ लिए होंगे, अभी हम क्या करते हैं इसका उत्तर आपको बता देते हैं। इसका सही उत्तर होगा वे कोशिकाओं को जो मूल रूप से दिखने में और कार्य करने में समान होती है। ऊतक क्या होता है, कोशिका से ही मिलकर बना होता है, तो कोशिका के समान ही उसकी संरचना होती है और कार्य करने में भी समानता होती है। कोशिका से मिलकर के ऊतक बना होता है, ऊतकों से मिलकर के क्या बनता है, अंग बनता है, ठीक है, अंग से मिलकर के पूरा शरीर का निर्माण होता है। इसी प्रकार से शारीरिक रचनाएं आपकी बनी होती है। देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है, एक एल्कोहल का क्वथनांक 78 डिग्री सेंटीग्रेड है, तो केल्विन पैमाने पर तापमान कितना होगा? प्रयास कीजिए। एल्कोहल का जो क्वथनांक है, बॉइलिंग पॉइंट है, वो 78 डिग्री सेंटीग्रेड है। सही उत्तर होगा तीन सौ इक्यावन केल्विन। अब कैसे हुआ है, हम लोग क्या करते हैं, डिग्री सेंटीग्रेड से जब केल्विन पैमाने पर चेंज करते हैं तो 273 को जोड़ देते हैं। Zero degree centigrade equal to दो सौ तिहत्तर, जितना जितना बढ़ते जाएगा उतना उतना हम लोग जोड़ते जाएंगे। तो 78 को 273 में जोड़ दीजिएगा, तीन सौ इक्यावन आपको सही उत्तर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन है, जब हम आवधिक तालिका में समूह में ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो क्या होता है? आवर्त तालिका है जो मेंडलीफ की बात करें तो इसके बाद मोजले ने दी, तो उसमें अगर ऊपर से आप नीचे की ओर आएंगे तो क्या होगा? सेलों की संख्या घट जाती है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन कम हो जाते हैं, सेल की संख्या बढ़ जाती है, या फिर परमाणविक आकार जो होता है वो कम होता, कम हो जाता है। सही उत्तर होगा सेलों की संख्या बढ़ जाती है। जो कोष होते हैं वो धीरे धीरे बढ़ जाते हैं, पहले एक कोष फिर दो कोष, इस प्रकार बढ़ते जाते हैं। जब कोष बढ़ेंगे, सेलों की संख्या बढ़ेगा, तो उनका परमाणुिक आकार जो होगा वो कम नहीं होगा, ज्यादा हो जाता है। जैसे जैसे सेल बढ़े जाएंगे तो उनका आकार जो है, त्रिज्या जो होगी बड़ी होगी, परमाणुिक आकार भी बड़ा होगा। लेकिन अगर आपसे पूछता दाएं से बाएं की ओर जाने पर, बाएं से दाएं की ओर जाने पर क्या होता है, सेलों की संख्या तो वही रहती है, लेकिन परमाणुिक आकार जो होता है वो छोटा हो जाता है, ठीक है। ये सब बातों का आप लोग याद रखिएगा, दाहिने से बाएं से दाहिनी ओर जाने पर, जैसे आवर्त तालिका होती है इस प्रकार से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
24 नंबर क्वेश्चन है, स्वाद का पता लगाने के लिए अभिग्राहक को क्या कहते हैं? चार ऑप्शन है, बताइए। स्वाद का पता लगाने के लिए कौन से अभिग्राहक का हम लोग यूज़ करते हैं या फिर होता है? सही उत्तर होगा पहला ही, रसस्वेदी अभिग्राहक। नाम से ही पता लग रहा होगा, रस का जो स्वाद लेगा वही तो स्वाद का पता लगाएगा, तो पहला वाला ऑप्शन सबसे सही उत्तर होगा। देखिए 25 नंबर क्वेश्चन है, एक प्रतिरोधक में विद्युत धारा आई प्रवाहित की जाती है। एक सामान्य प्रतिरोधक में वी का विभवांतर बनाए रखता है, समय टी में स्रोत द्वारा आपूर्ति की गई ऊर्जा की मात्रा, ऊर्जा की मात्रा आपको बताना है, आई दिया गया, वी दिया गया, टी दिया गया, तो क्या सही चीज आपको लग रही है इसमें से? सही उत्तर होगा, हमने आपको बताया था वी आई टी अपान एक हजार हम लोग करते हैं जब ऊर्जा को निकालना होता है, तो ऊर्जा की आपूर्ति के लिए वी आई टी का उपयोग करिएगा, तीनों का मल्टीपल होगा इसमें। देखिए 26 नंबर क्वेश्चन है, यदि कोई वस्तु त्रिज्या आर के वृत्ताकार पथ के चारों ओर जाने में टी सेकंड का समय लेती है तो वेग वी निम्नलिखित में से किसके द्वारा दिया जाता है? ठीक है, यदि कोई वस्तु है वृत्ताकार पथ पर चक्कर लगा रही है तो वृत्ताकार, वृत्ताकार जो आपका पथ है उसकी परिधि कितनी होगी, जो इसमें चक्कर लगाएगा तो टू पाई आर होती है। परिधि क्या होती है किसी वृत्त की? टू पाई आर होती है। वृत्ताकार पथ पर टी सेकेंड में चक्कर लगा रहा है और वेग आपसे पूछा जा रहा है, तो चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। दूरी कितनी है एक चक्कर लगाने पर? टू पाई आर की परिधि होगी, तो टू पाई आर उसकी दूरी हो जाएगी और समय कितना है टी, तो two pi R upon T जो होगा उसका वेग हो जाएगा। कहां पर लिखा गया? पहले वाले ऑप्शन में लिखा गया। ठीक है, समझ लीजिएगा आप लोग और सही उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है, अपने बाएँ हाथ में पेन को पकड़कर एक व्यक्ति अपना प्रतिबिंब शीशे में देखता है कि पेन दाहिने हाथ में, तो यह किस घटना के कारण है? विभक्त प्रतिबिंब, कुल आंतरिक प्रतिबिंब या फिर अपवर्तन, और एक ऑप्शन और आपको लास्ट मिलेगा पार्श्व व्युत्क्रम। ठीक है, समझिएगा, इसका सही उत्तर जो होगा वो पार्श्व व्युत्क्रम होगा, लेटरल, लेटरल इन्वर्जन। अब ये क्या होता है, जैसे आप कोई हाथ में लेफ्ट साइड में कोई हाथ में कोई चीज पकड़े हुए हैं तो सही से शीशे में आप देखते हैं, कोई दर्पण में देखते होंगे तो राइट साइड में प्रतीत होता है, तो ये पार्श्व व्युत्क्रम है, मतलब कि आप प्रतीत हो रहा है वैसा, लेकिन वैसा है नहीं। ठीक है, अगर आप कंघी भी कर ले, कर रहे होते हैं तो लेफ्ट साइड से कर रहे हैं तो राइट साइड में दिखाई पड़ती है। कोई ऐसी भी क्रिया करेंगे तो उसमें क्या होता है, लेटरल इन्वर्जन होता है, पार्श्व व्युत्क्रम होता है। ठीक है, तो सही उत्तर क्या होगा, लास्ट वाला उत्तर जो होगा वो सही उत्तर होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। देखिए 28 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? रिएक्टिव मेटल्स आपको बताना है। कैल्शियम है, एल्युमिनियम है, पीवी है और निकिल है। ठीक है, चलिए प्रयास कीजिए बताने का।
सही उत्तर होगा कैल्शियम। हमने आपको बताया था, पहले जो दो आपके आवर्त होते हैं, उसके जो पहले दो वर्ग होते हैं, उसमें से सोडियम हो गया, लिथियम हो गया, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, ये सारे बहुत ही रिएक्टिव मेटल्स हैं। जैसे ही किसी के संपर्क में आते हैं तो वो क्या करते हैं, रिएक्शन करना चालू कर देते हैं। जबकि एल्युमिनियम हो गया, पीबी हो गया, निकिल हो गया, ये इतने रिएक्टिव नहीं माने जाते। कैल्शियम बहुत रिएक्टिव होता है। देखिए उनतीस नंबर क्वेश्चन है, यहां पर देखिए रिएक्शन दी गई है आपको और पूछा गया है कि कौन इसमें ऑक्सीकृत हो रहा है, कौन अपचयित हो रहा है। पहचानिएगा आप लोग और ये चारों विकल्पों को अच्छे से देखिएगा। मैं आपको दिखा दे रहा हूं चारों विकल्प और उस प्रश्न सहित आपको दिख रहे होंगे। चलिए प्रयास कीजिए बताने का। देखिए S N C L two लिखा गया और इधर क्या हो जा रहा है, S N C L four हो जा रहा है। अब यहां पर क्लोरीन तो माइनस वन होता है और पूरे कंपाउंड की जीरो होती है ऑक्सीडेशन नंबर। हम लोग क्या करेंगे, ऑक्सीडेशन नंबर से निकालने की प्रयास करेंगे। S N C L two में क्लोरीन माइनस वन है, मल्टीपल करेंगे टू का, क्योंकि दो क्लोरीन है तो माइनस टू हो जाएगा। अब कंपाउंड को जीरो करने के लिए एस एन को प्लस टू होना पड़ेगा। एस एन की जो ऑक्सीडेशन नंबर होगी वो प्लस टू होगी, क्योंकि क्लोरीन ने माइनस टू कर लिया है तो एस एन को प्लस टू करना पड़ेगा। एस एन यहाँ पर प्लस टू है, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर आइए लास्ट वाले में एस एन जो है वो प्लस फोर हो गया, तो क्लोरीन फोर हो गया तो माइनस को प्लस करेगा तो प्लस हो जाएगा एस एन, तो बढ़ रही है। हमने आपको बताया अगर बढ़ रहा है ऑक्सीडेशन नंबर तो क्या हो रहा है, S N C L two ऑक्सीकृत हो रहा है। अब दूसरे वाले के ऊपर चलते हैं, H G C L two है। H G C L two को यहां पर आप देखेंगे कि सी एल टू लगा हुआ है, माइनस टू हो जाएगा सी एल की, क्योंकि दो सी एल है तो माइनस टू हो जाएगा। तो एच जी यहां पर माइनस टू की जगह पर प्लस टू होगा, माइनस टू प्लस टू दोनों को कंबाइन करना पड़ेगा तो जीरो होना चाहिए। तो यहां पर एच जी जो होगा प्लस टू है, इधर जाने पर सी एल जो है वो कितना हो गया, माइनस टू है, एच जी दो है, तो यहां पर प्लस वन होना पड़ेगा। अब क्या हुआ, ये रिड्यूस हो गया, प्लस टू से प्लस वन हो गया, और ये कितना था आपका, ये कितना था आपका, प्लस टू से प्लस फोर हो गया। तो ये बढ़ रहा है, जो बढ़ रहा होगा वो ऑक्सीडाइज होगा, जो कम हो रहा होगा अपचयित होगा। ठीक है, तो सही ऑप्शन क्या होगा, पहला वाला विकल्प सही होगा। आज का देखिए तीस नंबर क्वेश्चन है, एक आपतित किरण एक समतल दर्पण के साथ में 20 डिग्री कोण के साथ बनाते हुए आपतित होती है। तो आपतित और परावर्तित किरणों के बीच का कोण आपको बताना है। काफी लोगों ने सोचा कि आपतित किरण 20 से लिखी गई है 20 डिग्री से, तो परावर्तित भी 20 से होगी, तो 20 ही उत्तर लगा दिया इसका। कुछ लोगों ने डबल कर दिया, कुछ समझकर डबल किया होगा, और बहुत से लोगों ने 140 उत्तर दिया। तो चलिए देखते हैं क्या उत्तर इसका सही होगा। आपको प्रश्न को ढंग से पढ़ना है कि आपतित किरण और परावर्तित किरण पूछ रहा है कि कुछ और पूछ रहा है।
चलिए, ये एक समतल दर्पण है, ये अभिलंब होगा आपका, ठीक है। अब क्या कह रहा है, समतल दर्पण पर एक आपतित किरण 20 डिग्री के साथ, तो समतल दर्पण तो नीचे है ना, तो 20 डिग्री कहां से हुआ, नीचे से 20 डिग्री हुआ। अब जैसे आपतित होती है वैसे ही परिवर्तित होती है, और आपतन कोण जो होता है ऊपर से गिना जाता है, I equal to R. I equal to R तभी होगा जब ये 20 हुआ है और ये भी 20 होगा, तब तो I equal to are होगा। तो 180 का पूरा होता है, पूरा जो होता है 180 का होता है, और 40 हमने निकाल दिया, 20 इधर का 20 इधर का, और आपसे पूछ क्या रहा, आपतित और परिवर्तित किरणों के बीच का कोण, मतलब कि 140 जो होगा वो सही उत्तर होगा। टोटल 180 था, 20 20 आपको घटाना पड़ेगा क्योंकि आपतित और परिवर्तित किरणों के बीच का कोण I plus are बराबर आपसे पूछ रहा है, तो क्या सही होगा 140। अगर एक एक की बात करते हैं तो 70 70 होता, दोनों की बात किया है तो 140 सही उत्तर होगा। ये हमारे 30 प्रश्नों की सीरीज थी। आज का देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, माइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? विषाणुओं का, कवक का, मानव कोशिकाओं का, जीवाणुओं का। ऊपर आपको इंग्लिश में लिखा मिल रहा होगा, नीचे आपको हिंदी में लिखा मिल रहा है, जिसमें आपको समझ में आता है उसमें आप लोग उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। इसका सही उत्तर होगा बी ऑप्शन, माइकोलॉजी में कवक का अध्ययन किया जाता है। वहीं पर अगर फाइकोलॉजी की बात करेंगे तो फाइकोलॉजी में शैवालों का अध्ययन किया जाता है। आज का देखिए हमारा दूसरा प्रश्न है, द्विनिषेचन किसका गुण है? अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और कीजिएगा। अनावृत बीजी का, आवृत बीजी का, एक बीज पत्री का या फिर ब्रायोफाइट्स का, द्विनिषेचन किसमें होता है? इसका सही उत्तर होगा आवृत बीजी में। एंजियोस्पर्म में द्विनिषेचन क्रिया होती है। इसमें क्या होते हैं, बीज सदैव फल के अंदर ढके हुए होते हैं आवृत बीजी में। फिर आवृत बीजी के ही दो भाग होते हैं आपके आगे चल करके, एक बीजपत्री और दो बीजपत्री, इसलिए सही उत्तर होगा इसका आवृत बीजी सही उत्तर होगा। देखिए तीसरा प्रश्न है, सिल्वर क्लोराइड सूर्य के प्रकाश में कैसा परिवर्तित हो जाता है? नारंगी रंग का, सफेद रंग का, भूरा रंग का या फिर लाल रंग का? चार ऑप्शन आपको दे रखा है। अगर सिल्वर क्लोराइड को सूर्य के प्रकाश में छोड़ दिया जाएगा तो वह कैसा रंग में चेंज हो जाएगा? देखिए AgCl है आपका, इसमें अगर थोड़ा सा भी सूर्य का प्रकाश पड़ेगा तो क्या होगा, Ag में अलग टूट जाएगा, सिल्वर में टूट जाएगा और प्लस क्लोरीन में टूट जाता है। तो Ag अगर मुक्त अवस्था में पाया जाता है तो वह भूरा कलर का पाया जाएगा। तो क्या सही ऑप्शन होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा, भूरा कलर का परिवर्तित हो जाएगा अगर हम सिल्वर क्लोराइड को सूर्य के प्रकाश में छोड़ देते हैं या फिर परिवर्तित हो जाएगा आपका भूरा कलर में, सी वाला ऑप्शन सही उत्तर होगा। देखिए चौथा प्रश्न है, एक भौतिक राशि की पहचान करें जो सदिश राशि नहीं है। विस्थापन है, बल है, दूरी है, त्वरण है, बताइए कौन सी राशि है जो सदिश राशि नहीं है? सदिश राशियां वे राशियां होती हैं जिनमें परिमाण के साथ साथ दिशा की भी आवश्यकता होती है। वहीं पर अगर विस्थापन की बात करेंगे, विस्थापन सदिश राशि है, बल सदिश राशि और त्वरण भी आपकी सदिश राशि है। सिर्फ यहाँ पर सी वाला ऑप्शन में दूरी लिखा गया है, ये आपकी अदिश राशियों में आता है। इसमें दिशा का कोई भी ज्ञान नहीं होता है कि दिशा में किस दूरी पर हमें चलना है। विस्थापन की बात करेंगे, विस्थापन आपका शून्य भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है। बल और त्वरण आपकी सदिश राशियों में गिने जाते हैं। देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन है, धारा का सतत प्रवाह प्राप्त करने के लिए किसी चालक के दो सिरों के बीच विद्युत विभवांतर बनाए रखने के लिए सबसे आसान विधि उसे किस किस टर्मिनल के बीच में जोड़ना है, ये कौन डिसाइड करता है? बताइए। धारा का अगर आप लोग सतत प्रवाह चाह रहे हैं किसी भी चालक के दो सिरों के बीच में विद्युत विद्युत विभवांतर बनाए रखने के लिए, तो उसमें हम लोग किसका प्रयोग करेंगे? रियोस्टेट का, एमीटर का, वोल्ट मीटर का या फिर बैटरी का? इसका उत्तर सही होगा सी वाला विकल्प सही होगा। बैटरी का हम लोग इस्तेमाल करेंगे अगर दो सिरों के बीच में विद्युत विभवांतर को आसानी से बनाए रखना चाहते हैं तो। देखिए छठवां नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जैव निम्नीकरणीय अपशिष्ट नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, सब्जी का छिलका, सड़े हुए फल, पॉलीथीन की थैली या फिर मृत पत्तियां। जैव निम्नीकरण अपशिष्ट वे अपशिष्ट होते हैं जो कि पेड़ पौधों के अगर कुछ भी भाग गिर जाते हैं, वो कुछ दिनों बाद सड़ जाते हैं, जैसे सब्जी का छिलका कुछ दिनों बाद सड़ सड़ जाता है तो जैव निम्नीकरण अपशिष्ट में आ जाता है। सड़े हुए फल कुछ दिनों बाद अपशिष्ट में आ जाते हैं, मृत पत्तियां जो गिर जाती हैं वे सभी जैव निम्नीकरण अपशिष्ट में आते हैं, लेकिन पॉलीथीन की थैली जो होगी वो इस जैव निम्नीकरण अपशिष्ट में नहीं आता है। सही ऑप्शन होगा सी ऑप्शन। देखिए सातवां नंबर क्वेश्चन है, फेन प्लावन विधि किस पर आधारित है? बताइए, अयस्कों के चुंबकीकरणों के या फिर अयस्क कणों के आपेक्षिक घनत्व के या फिर अयस्क कणों के क्लेदन से या फिर अयस्क के विद्युत गुणों से। बताइए, फेन प्लावन विधि आपने पढ़ी होगी। सही उत्तर होगा अयस्कों के अयस्क कणों के क्लेदन से। फेन प्लावन विधि में सल्फाइडों के निष्कर्षण के लिए हम लोग प्रयोग करते हैं। इसमें से फेन के रूप में सल्फाइड जो है ऊपर की ओर आ जाते हैं, इसी को फेन प्लावन विधि कहा जाता है। देखिए आठवां नंबर क्वेश्चन है, वे अणु जो नग्न आंखों से न दिखाई देने वाले बहुत छोटे कण होते हैं, लेकिन उन्हें किसकी मदद से देखा जा सकता है? पेरिस्कोप, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी, टेलीस्कोप या फिर दूरबीन। चार ऑप्शन है। सबसे पहले एक बार आप लोग प्रयास किया करिए, ये सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूं, आपके लिए रिवीजन हो सकता है और आप लोग इसमें से 30 में 30 क्वेश्चन सही कीजिएगा। इसका सही उत्तर होगा बी वाला ऑप्शन जो होगा, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग हम लोग छोटी से छोटी वस्तुओं को देखने के लिए करते हैं। वहीं पर पेरिस्कोप, टेलीस्कोप और दूरबीन का उपयोग हम लोग बड़ी-बड़ी चीज़ों को, दूर-दूर की चीज़ों को जो कि आकाश में, अंतरिक्ष में है, उनको देखने के लिए करते हैं। सिर्फ इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग हम लोग अणु जो नग्न आंखों से नहीं दिखाई पड़ते उनको देखने का प्रयास करते हैं। देखिए नौवां नंबर क्वेश्चन है, परमाणु क्रमांक 14 वाला तत्व जो कठोर होता है, अम्लीय ऑक्साइड और एक सहसंयोजक हैलाइड बनाता है, निम्नलिखित में से किस श्रेणी का तत्व है? बताइए, अधातु है कि उपधातु है कि धातु है कि मिश्र धातु है?
सबसे पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि परमाणु क्रमांक 14 वाला तत्व का नाम क्या है। परमाणु क्रमांक 14 है मतलब कि वो सिलिकॉन होगा। सिलिकॉन है तो बताइए धातु है कि अधातु है कि उपधातु है। सिलिकॉन से ही स्टार्टिंग होती है, आपको मालूम है, तो क्या होगा, ये एक उपधातु के रूप में गिना जाता है। सिलिकॉन एक उपधातु के रूप में गिना जाता है। इसके जो ऑक्साइड होते हैं वो अम्लीय भी हो सकते हैं, क्षारीय भी हो सकते हैं। उपधातु का यही गुण है कि उसके ऑक्साइड जो होंगे अम्लीय भी हो सकते हैं और, और क्षारीय भी हो सकते हैं, क्षारीय ऑक्साइड ही बना सकता है। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा सिलिकॉन ये तो सही हो गया, अम्लीय ऑक्साइड बनाएगा। इसके बाद सहसंयोजक जो हैलाइड होते हैं, हैलाइड हम लोग कहते हैं जो हमारा हैलोजन फैमिली के होते हैं, उनके साथ ये क्रिया करता है तो एक सहसंयोजक हैलाइड बॉन्ड बनाता है। इसलिए सही ऑप्शन कौन सा होगा, उपधातु। सिर्फ सिलिकॉन को देख करके आप लोग उपधातु को सही कर सकते थे। आगे सहसंयोजक हैलाइड बॉन्ड अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, बी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। देखिए दसवां नंबर प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से असंगत की पहचान करना है। बर्फ है, पानी है, भाप है, वायु है। बताइए आपको इसमें से असंगत के रूप में कौन सा दिख रहा है, मतलब जो इसमें से भिन्न दिख रहा हो आपको। सही उत्तर होगा वायु। वायु अनेक गैसों का मिश्रण है, जबकि भाप, पानी और बर्फ ये तीनों के तीनों H2O compound से ही बनते हैं। तो ये तीनों H2O से बनते हैं। भाप भी आपकी H2O पानी से भाप बनेगी, बर्फ भी पानी से बनेगा और पानी तो H2O होता ही है। लेकिन वायु इससे भिन्न होगा क्योंकि वायु जो है H2O का कंपाउंड नहीं है। चौथा वाला विकल्प सही उत्तर होगा। देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, बिजली के उपकरणों जैसे electric iron, toasters, electric kettle, hair dryer आदि में निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत शामिल है? सर्किट में प्रतिरोध का सिद्धांत, श्रेणी क्रम में करंट का प्रवाहित होना, करंट का ताप प्रभाव या फिर विद्युत उत्पादन। बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसको तैयार कर लीजिएगा। बिजली के ये जो भी उपकरण आपके ऑप्शन में दिए गए हैं, जैसे कि इलेक्ट्रिक आयरन हो गया, ये सभी आपके करंट के ताप प्रभाव में चलते हैं। जैसे कि हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट में इनका उपयोग किया जाता है। ये जूल के नियम पर कार्य करते हैं, मतलब कि जैसे इसमें करंट पास होगी तो कुछ समय बाद इसमें तापित हो जाएंगे, मतलब कि गर्म हो जाएंगे। जैसे कि आयरन होता है, आयरन में क्या होता है, हम लोग इलेक्ट्रिक का अपना स्विच पर जब हम लोग लगाते हैं जाकर के, तो क्या होता है, कुछ समय बाद ये गर्म हो जाता है, जिससे हम लोग कपड़े को प्रेस करते हैं। इलेक्ट्रिक केतली भी आपकी, इसमें भी इलेक्ट्रिक का प्रयोग करके हम लोग चाय बनाने का निर्माण करते हैं। हेयर ड्रायर भी हेयर को सुखाने के लिए इलेक्ट्रिक का हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट का प्रयोग करते हैं। मतलब करंट जो होती है, अगर हम उसको करंट प्रवाहित करेंगे तो उसमें ताप प्रवाहित होगा, ठीक है। तो सही उत्तर कौन सा होगा, सी वाला विकल्प सही उत्तर होगा। देखिए बारह नंबर क्वेश्चन है, प्रबल अम्ल के विलयन में क्या होते हैं? ज्यादातर अणु होते हैं, ज्यादातर आयन होते हैं, अणु और आयन दोनों होते हैं, या फिर ज्यादातर पानी होता है। बताइए अगर स्ट्रांग एसिड है तो वो कैसा होगा?
सही ऑप्शन होगा बी वाला ऑप्शन, ज्यादातर आयंस होते हैं। देखिए प्रबल अम्ल वे अम्ल होते हैं जो जल में घुल करके H प्लस आयन देते हैं। जितने ज्यादा H प्लस आयन होंगे उतना स्ट्रांग वो स्ट्रांग एसिड होगा। तो जितने ज्यादा उसके H प्लस आयंस होंगे और OH माइनस आयंस भी टूटेगा, तो ज्यादा से ज्यादा आयंस होने चाहिए, तभी वह प्रबल अम्ल के रूप में गिना जाएगा। देखिए तेरह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व केले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? पोटेशियम, प्रोटीन, नियासिन या फिर राइबोफ्लेविन। केला जो आप लोग खाते हैं उसमें सबसे ज्यादा मात्रा पर पोटेशियम पाया जाता है। सही ऑप्शन होगा पहला विकल्प। अब पोटेशियम कितनी मात्रा में होता है ये आपको ध्यान रखना है। अगर एक नॉर्मल केला जो है आपका उसको खाते हैं तो एक केले में 400 mg पोटेशियम आपको एक केले से प्राप्त होता है। अगर आप दिन में तीन से चार केले भी खाते हैं तो पर्याप्त मात्रा में आपके शरीर में पोटेशियम चला जाएगा। तो अगर आप केले का सेवन अवश्य कीजिए अगर केला आपके आसपास उपलब्ध हो रहा है। केले में पोटेशियम की मात्रा सबसे ज्यादा होती है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तत्व में श्रृंखलन का गुण होता है? यूरेनियम में, कार्बन में, हीलियम में या फिर हाइड्रोजन में। श्रृंखला मतलब होती है कि लगातार वो अपने कंपाउंडों को जोड़ करके एक लंबी चैन बना लेता है। तो ऐसा गुण किसके पास होता है? कार्बन के ही पास होता है। कार्बन बहुत लंबी लंबी चैन बनाता है। हमने आपको बनाया बताया था कि फ्लोरीन जो होता है सी सिक्सटी साठ कार्बन को जोड़ करके बनाई गई एक श्रृंखला के रूप में गिना जाता है। तो क्या सही होगा इसमें से? दूसरा वाला विकल्प सही उत्तर होगा। आज का देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, मवेशियों में मैड काउ रोग किस वजह से होता है? चार ऑप्शन है, प्रोटोजोआ, मांस और हड्डी युक्त भोजन खाने से, जीवाणुओं में या फिर विषाणुओं से। किससे मैड काउ नामक रोग होता है? मैड मतलब आप समझ रहे होंगे जिसमें से दिमाग के अंदर ये रोग होता है, जिससे पागल हो जाते हैं लोग। और काउ मतलब आप गाय के रूप में इसको समझ सकते हैं। कोई भी कैटल्स जो होती हैं अगर किसी दूसरे कैटल्स का भोजन कर लेती हैं, अगर आप उनको भी खा लेते हैं, अगर उसको मैड काउ रोग है किसी भी जानवर को, अगर आप उसका मांस खाते हैं या फिर हड्डी युक्त भोजन खाते हैं तो आपके शरीर में भी मैड काउ नामक रोग हो जाएगा। इसका इलाज जो है संभव नहीं है। धीरे से मात्रा में इसको कम किया जा सकता है, लेकिन कुछ समय बाद अगर यह तेजी से फिर से आया तो पागल कर सकता है, उससे आपकी मृत्यु भी हो सकती है। तो मवेशियों में ज़्यादातर ये मैड काउ रोग होता है। सही ऑप्शन क्या होगा? बी वाला ऑप्शन, मांस और हड्डी युक्त भोजन खाने से मैड काउ नामक रोग हो जाता है। देखिए सोलह नंबर प्रश्न है, इनमें से कौन सा एसआई इकाई में मोल का प्रतीक है? मोल आप कैसे लिखेंगे एसआई यूनिट में? एमजी से, जी से या फिर एमओएल से या फिर केजी से।
सही ऑप्शन होगा सी वाला विकल्प। मोल का सही रंग, सही ढंग से लिखने का जो प्रयास होता है वो सी वाले ऑप्शन में लिखा गया है। एम ओ एल ही लिखते हैं मोल को। पदार्थ की मात्रा का एसआई जो इकाई होती है वो मोल होती है। देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है, पौधों के ऊतकों के प्रमुख प्रकारों में पाए जाने वाले पादप कोशिकाओं के प्रकार कौन से हैं? चार विकल्प दिए गए हैं, एक तो दिया गया विकल्पों में से सभी, दूसरा है डर्मल, तीसरा है वैस्कुलर, चौथा है आपका ग्राउंड। बताइए पौधों के ऊतकों में प्रमुख प्रकार से पाई जाने वाली पादप कोशिकाओं का जो प्रकार है वो तीनों इसके हैं। डर्मल भी होते हैं, वैस्कुलर भी हैं, ग्राउंड भी, तीनों प्रकार हैं। इसलिए विकल्पों में से सही जो होगा इसका सही उत्तर होगा। देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, स्कर्वी रोग जिसके लक्षणों में मसूड़ों से खून आना शामिल है उसे आहार में शामिल करके रोका जा सकता है। बताइए अगर आपको स्कर्वी रोग हो गया है, मसूड़ों में से खून आ रहा है, तो आप किस विटामिन का सेवन करेंगे या फिर क्या चीज़ का इस्तेमाल करेंगे? कोलेस्ट्रॉल का, प्रोटीन का, विटामिन सी का या फिर विटामिन ए का? सही उत्तर होगा सी। विटामिन सी की कमी से ही स्कर्वी नामक रोग होता है, इसलिए अगर सी को हम पर्याप्त मात्रा में भोजन पर लेंगे तो हमें स्कर्वी रोग जो हमारा है वो धीरे-धीरे ठीक हो जाएगा। तो विटामिन सी इसका सही ऑप्शन होगा। देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, ऊर्जा के वे स्रोत जो बहुत लंबे समय से प्रकृति में संचित हैं और जिन्हें समाप्त होने पर शीघ्र प्रतिस्थापित नहीं किया जा सकता है, वे क्या कहलाते हैं? ऊर्जा के गैर नवीनीकरण स्रोत, ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत, ऊर्जा के अक्षय स्रोत या फिर ऊर्जा के नवीनीकरण स्रोत। सही विकल्प होगा पहला विकल्प। ऊर्जा के गैर नवीनीकरण स्रोत ऐसे स्रोत होते हैं जिन्हें फिर से नवीन नहीं कर सकते हैं। अगर वो खत्म हो गए तो फिर उनको हम नवीनीकरण के माध्यम से नए ढंग से फिर से प्रकट नहीं कर सकते हैं, इसलिए ऊर्जा के गैर नवीनीकरण स्रोत में गिनते हैं। जैसे आपका पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, मीथेन गैस हो गई, ये सभी जैव जीवाश्म गैसों के रूप में गिने जाते हैं। अब जीवाश्म गैस है तो कुछ समय बाद जो जीवाश्म है हमारे धरती के अंदर से वो गायब हो जाएँगे या फिर खत्म हो जाएँगे, तो हम उन्हें फिर से नवीन नहीं कर सकते हैं। हमें जो हमारी सौर ऊर्जा है ये सभी नवीनीकरण स्रोत के अंतर्गत आते हैं। पवन ऊर्जा है, पवन तो हमेशा चलती रहेगी और सूर्य भी आपका हमेशा रहेगा, तो इस ऊर्जा को हम नवीनीकरण ऊर्जा कह सकते हैं। लेकिन जैसे जीवाश्म जो ऊर्जाएँ होती हैं वे सारी की सारी गैर नवीनीकरण ऊर्जाओं में गिनी जाती हैं। देखिए आज का 20 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे हल्का पदार्थ है? पृथ्वी पर आज तक का सबसे लाइटेस्ट मटेरियल कौन सा है? एरोग्राफिन, एरोग्रेफाइड या फिर कार्बाइन या फिर हीरा। बताइए सबसे हल्का पदार्थ कौन सा है?
सही ऑप्शन होगा पहला ऑप्शन, एरोग्राफिन जो होता है पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे हल्का पदार्थ है। ये देखिए हमारा एरोग्राफिन है और इतना हल्का है कि फूल के ऊपर भी आप इसे रख देंगे तो फूल पर कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा। हवा से भी ज़्यादा हल्का माना जाता है यह एरोग्राफिन नामक पदार्थ। अगर आप लोग को दिख रहा है तो आप लोग इसको देखने का प्रयास कीजिएगा। एक और संरचना इसकी देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर एरोग्राफिन ये रखा गया है और एक बाली के रूप में रखा गया, उसके थोड़े से ऊपर सिरे पर भी ये टिक जाता है, इतना ज़्यादा हल्का है। तो यही आपका एरोग्राफिन है। देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सूक्ष्म पोषक तत्व है? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा और आयोडीन। चार ऑप्शन है। सूक्ष्म पोषक तत्व वे पोषक तत्व होते हैं जिनमें शरीर में मात्रा, जिसकी भी मात्रा शरीर में बहुत ही अल्प मात्रा हमें चाहिए होती है। आयोडीन की मात्रा हमें सूक्ष्म पोषक तत्वों के रूप में मिलनी चाहिए, मतलब सूक्ष्म कम भी मिलेगी तब भी पर्याप्त होगा, लेकिन प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा ये आपको पर्याप्त मात्रा में मिलनी चाहिए। अगर सूक्ष्म मिलेंगे तो आपका शरीर कैसे ऊर्जा ग्रहण करेगा, लेकिन आयोडीन हो गया, सल्फर हो गया, आयरन हो गया, ये सभी आपके सूक्ष्म पोषक तत्वों में गिने जाते हैं। लास्ट वाला विकल्प इसका सही उत्तर होगा। 22 नंबर क्वेश्चन है, पोलियो का पहला प्रभावी टीका किसके द्वारा बनाया गया था? जॉन गिब्सन के द्वारा, जॉन सी सल्क के द्वारा, रॉबर्ट एडवर्ड्स के द्वारा, लुइस पास्चर के द्वारा। ये काफी चर्चित क्वेश्चन है, हर सेट में आपको देखने को मिलेगा, चाहे आप एएलपी का सेट लगा लीजिए, आरआरबी जेई का सेट लगा लीजिए, RRB GROUP D का सेट लगा लेंगे, पोलियो वाला क्वेश्चन अवश्य आता है। सही ऑप्शन होगा जॉन ई सॉल्क कह सकते हैं, जॉन सॉल्क ने पहला प्रभावी टीका लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन है, किस मानव अंग का वजन लगभग एक दशमलव चार के जी होता है और प्रति मिनट पॉइंट एट फाइव लीटर रक्त इससे होकर के गुजरता है? हृदय से, मस्तिष्क से, गुर्दा से या फिर फेफड़ा से? सही उत्तर होगा बी वाला ऑप्शन, मस्तिष्क। देखिए 1400 ग्राम का मस्तिष्क होता है और प्रति मिनट पॉइंट एट फाइव लीटर रक्त इससे होकर गुजरता है। अगर आपको समझ में नहीं आ भी आ रहा था क्वेश्चन तो आप लोग मस्तिष्क के वजन को अगर आपने याद रखा है तो आप इसको सही कर सकते थे। बहुत से लोग इसको हृदय सही करने का प्रयास करते हैं, वो सोचते हैं कि हृदय से ही रक्त सिर्फ गुजरता है, ऐसा नहीं है, हर जगह से रक्त गुजरता है और जहां से रक्त कितने मिनट गुजरता है ये कुछ ही प्रश्नों में आपसे पूछा जाएगा। तो मस्तिष्क का पूछ लिया गया पॉइंट एट फाइव लीटर प्रति मिनट में रक्त इससे गुजरता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अवस्था में अति ऊर्जावान और अति उत्तेजित कण मौजूद होते हैं? कौन सी ऐसी अवस्था है? प्लाज्मा अवस्था, गैस अवस्था, द्रव अवस्था या फिर ठोस अवस्था?
सही उत्तर होगा इसका पहला वाला विकल्प। प्लाज्मा जो अवस्था होती है, हमने बताया था ये चौथी अवस्था होती है पदार्थ की। इसमें क्या होता है, गैसों को जब अत्यधिक टेम्परेचर में गर्म किया जाता है तो ये आयनित हो जाती है और अत्यधिक ऊर्जावान होती है, इसके कण भी अति उत्तेजित होते हैं। ऐसी ऊर्जा जो है आपको प्लाज्मा की जो ऊर्जा है वो सूर्य या तारे में देखने को मिलती है। तो सही उत्तर होगा पहला विकल्प। देखिए 25 नंबर क्वेश्चन है, एल्युमिनियम फाइल लपेटने के लिए एल्युमिनियम फाइल का इस्तेमाल किया जाता है। सॉरी, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि एल्युमिनियम फाइल का इस्तेमाल किसको लपेटने के लिए किया जाता है? खाद्य वस्तुओं का, तार का, प्लास्टिक का या फिर कपड़ा को, किसको लपेटने के लिए एल्युमिनियम फाइल्स का हम लोग उपयोग करते हैं? तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एल्युमिनियम फाइल्स ये आपको देखने को मिल रही होंगी। इन सबका कार्य क्या होता है, खाद्य वस्तुओं को लपेटने के लिए हम लोग एल्युमिनियम फाइल्स का उपयोग करते हैं। ये देख सकते हैं आप लोग, एक आपकी फाइल के रूप में भी आती है जिसमें रोल को लपेटा जाता है। तो सारी चीज़ों में हम लोग खाद्य वस्तुओं को लपेटने के लिए एल्युमिनियम फाइल्स का उपयोग करते हैं। तो सही विकल्प क्या होगा इसका? पहला विकल्प जो होगा इसका सही उत्तर होगा। देखिए 26 नंबर क्वेश्चन है, आंखों का बाह्यतम तंतुमय कोटिंग क्या है? बताइए। चार ऑप्शन है, श्वेत पटल, सिलियरी बॉडी या फिर रक्तक या फिर आयरिस। सही ऑप्शन होगा श्वेत पटल। आंख की बाह्यतम तंतुमय कोटिंग है श्वेत पटल। याद रखिएगा आप लोग, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज का देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को हमने आपको 16वें वीडियो के लास्ट में पूछा था और बहुत से लोगों ने सही उत्तर देने का प्रयास किया था। यदि विलयन का पीएच मान तीन है, पीएच मान जो है तीन है, जब पीएच मान चेंज होकर के छः हो जाता है, तीन से छः हो रहा है, तो H plus ion की सांद्रता कितनी हो जाएगी? चार ऑप्शन है, दो गुनी बढ़ जाती है, सौ गुना कम हो जाती है, तीन गुना बढ़ जाती है या फिर सौ गुना कम हो जाती है। देखिए इसमें दो विकल्प आप लोग सही कर सकते थे। पहला तो ये है कि जब पीएच मान तीन से छः हो रहा है तो हम लोग किधर की ओर जा रहे हैं? हम लोग न्यूट्रल की ओर जा रहे हैं, मतलब सात की, सात पीएच की ओर जा रहे हैं। और जब सात पीएच की ओर जा रहे हैं मतलब कि अम्लीय माध्यम धीरे धीरे होता हुआ कम हो जाएगा, तो कम तो होना निश्चय है। एक ऑप्शन सही हो सकता है बी वाला और एक सही हो सकता है डी वाला। तो बी और डी में से आप लोग एक सही करने का प्रयास कर सकते थे। अब देखिए पीएच मान तीन है, अगर H plus ion की बात करेंगे तो H plus ion का आप मालूम है आपको पीएच का फार्मूला क्या होता है, पीएच बराबर minus log H plus ion होता है। तब H plus ion जो भी होगा वो किसमें होता है, 10 की पावर में माइनस में होता है, तब जाकर कहीं पीएच मान तीन निकल कर आया होगा। अगर 10 की पावर माइनस तीन होगा, यहां पर हम लोग रखेंगे H plus ion 10 की पावर माइनस तीन, तब जाकर पीएच मान तीन निकल कर आया होगा। मतलब कि अगर आप पीएच मान छह को करना है आपको तो 10 की पावर माइनस सिक्स रखना होगा।
और 10 की पावर माइनस सिक्स जो होता है 10 की पावर माइनस तीन से कम होता है। और कितना कम होता है? एक हज़ार गुना कम होता है। तो एक हज़ार गुना जो होगा इसका सही विकल्प होगा। तो कौन सा विकल्प सही होगा? दूसरा वाला विकल्प। आपको समझ में आ रहा है? अगर पीएच मान जो है तीन से बढ़कर के पांच हो जा रहा है तब जाकर के ये सौ गुना कम होगा। दस की पावर माइनस पांच होगा पांच के लिए और दस की पावर माइनस तीन होगा तीन के लिए, तब जाकर के सौ गुना कम होगा। याद रखिएगा, ठीक है। दोनों महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आप लोग के लिए। देखिए 28 नंबर क्वेश्चन है, पहले माध्यम में N21 के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक किस सूत्र द्वारा दिया जाता है? चार ऑप्शन है आपके पास में, चारों को अच्छे से पढ़िए क्योंकि बड़ा सा लिखा गया है, अभी आप लोग पढ़ नहीं पाए होंगे। चारों को पढ़ लीजिए और उत्तर देने का प्रयास कीजिए। सही विकल्प होगा सी वाला विकल्प। पहले माध्यम में प्रकाश की चाल और दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल का अनुपात V1 अपान जो V2 होता है उसे पहले माध्यम में N21 के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक लिखने के लिए यूज किया जाता है। उनतीस नंबर प्रश्न है, हैलोजनों में सर्वाधिक अभिक्रियाशील धातु कौन सी है? द मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट आपसे पूछा गया है हैलोजन में, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। सही ऑप्शन होगा सबसे रिएक्टिव जो होता है वो फ्लोरीन होता है। हैलोजन जो आपके होते हैं फ्लोरीन, क्रोमीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सभी हैलोजन की श्रेणी में गिने जाते हैं। जो सबसे पहला तत्व फ्लोरीन होता है वही सबसे अपक्रियाशील होता है। आज का देखिए हमारा तीस नंबर क्वेश्चन होगा, आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, इनमें से कौन सा ऑक्सीजन को शरीर की हर कोशिका तक पहुंचाता है? चार ऑप्शन है, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी, आरबीसी और हार्मोन्स, डब्ल्यूबीसी या फिर आरबीसी। सही उत्तर होगा डी वाला विकल्प, लाल रक्त कणिकाएं कह सकते हैं आरबीसी को, जो ऑक्सीजन को हर शरीर तक पहुंचाता है। ये हमारे तीस प्रश्नों की सीरीज थी। आज का देखिए हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से विटामिन की कमी स्वर्ण चावल से पूरी होती है? विटामिन के की, विटामिन बी की, विटामिन ए की और विटामिन सी की। चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको। सबसे पहले एक बार आप लोग प्रयास कीजिएगा, क्या आपको ये क्वेश्चन आ रहा है? तीन से चार सेकंड का आपको समय दिया जा रहा है। इसका सही उत्तर होगा विटामिन ए की कमी अगर आपके शरीर में हो रही है तो गोल्डन राइस का आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं अपने भोजन के रूप में। देखिए आज का दूसरा नंबर क्वेश्चन है, वीडियो, वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और कीजिएगा। आयोडीन के समस्थानिक का उपयोग किस रोग के उपचार के लिए किया जाता है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। देखिए इस क्वेश्चन को आपको घुमा भी सकता था, ऑप्शन में दे सकता था। आयोडीन के किस समस्थानिक का उपयोग हम लोग घेंगा रोग के इस्तेमाल में करते हैं? तो इसका सही ऑप्शन होगा पहली बात तो घेंगा रोग के इस्तेमाल में तो आयोडीन 127 दे सकता था, आयोडीन 130 दे सकता था, आयोडीन 131 दे सकता था, आयोडीन एक सौ उनतीस दे सकता था। तो आपको क्या सही करना होगा, आयोडीन 131 का प्रयोग हम लोग घेंगा रोग के इस्तेमाल में करते हैं, ये आयोडीन का समस्थानिक होता है। और सही ऑप्शन क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन है, लगेज में रोलर क्यों लगाए जाते हैं?
लगेज जैसे आपका सामान होता है, बड़े-बड़े बैग होते हैं आपके, आप स्टेशन में जाते हैं तो रोलर लगा के ले जाते हैं कि आसानी से वो खिंच जाए। तो इन चार ऑप्शनों को आप लोग पढ़िए और क्या सही लग रहा है उसको करने का प्रयास कीजिए। इसका सही वाला ऑप्शन होगा पहला ऑप्शन। पहले ऑप्शन में लिखा गया पहिए घर्षण को कम कर देते हैं और रोलिंग गति को सुचारू और आसान बना देते हैं। जो पहिए लगे होते हैं, जो वेट आपके लगेज का होता है उसको कम कर देते हैं, क्योंकि घर्षण को कम कर देते हैं, आप आसानी से घसीट करके एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं। अगर उसमें लगेज आपका भारी है, रोलर नहीं लगे हुए हैं, तो फिर आपको उठा करके ले जाना होता है। उठाने, उठाने पर अत्यधिक मात्रा में एनर्जी लगती है, इसलिए रोलर लगाए जाते हैं। इसका पहला वाला ऑप्शन जो होगा सही उत्तर होगा। देखिए चौथा क्वेश्चन है, गठिया या फिर वात हमारे शरीर के किस हिस्से को प्रभावित करता है? गर्दन को, हृदय को, सिर को, जोड़ को। बताइए, अगर आपके शरीर में गठिया नामक रोग हो गया है तो अगर दिक्कत होगी आपको कहां पर होगी? जोड़ पर होगी। हाथों पैरों के जोड़ जहां पर जॉइंट्स होते हैं वहां पर दर्द होने लगता है और चलने फिरने में काफी समस्या होने लगती है, इसी को हम लोग गठिया रोग कहते हैं। तो सही ऑप्शन होगा डी वाला विकल्प। देखिए पांचवा क्वेश्चन है, किसी आवर्त में बाएं से दाएं की ओर जाने पर क्या घटता है? इलेक्ट्रॉन बंधुता, परमाणु त्रिज्या, आयनीकरण ऊर्जा या फिर वैद्युत ऋणात्मकता। बाएं से दाएं की ओर हम लोग जा रहे हैं, मतलब वर्ग में जा रहे हैं हम लोग, तो क्या होगा? उसकी परमाणु त्रिज्या घटेगी, क्योंकि परमाणु का आकार घटेगा तो परमाणु की त्रिज्या भी घटेगी। तो सही ऑप्शन क्या होगा? बी वाला विकल्प। वहीं पर इलेक्ट्रॉन बंधुता की बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉन बंधुता में क्या होता है? इलेक्ट्रॉन बंधुता बाएं से दाएं की ओर जाने पर बढ़ती है, आयनीकरण ऊर्जा भी बढ़ती है और वैद्युत ऋणात्मकता भी बढ़ती है। सिर्फ एक ही विकल्प सही है, वो कौन सा है? परमाणु त्रिज्या। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए छठवां नंबर क्वेश्चन है, कौन सी सामग्री रोटी को फुलाने के रूप में काम करती है? खमीर का इस्तेमाल करते हैं, वनीला का या फिर आटा का, अंडा का। सही ऑप्शन होगा ए वाला ऑप्शन, खमीर या फिर ईस्ट का उपयोग हम लोग रोटी को फुलाने के रूप में करते हैं। तो सही ऑप्शन होगा पहला वाला विकल्प। देखिए सातवां क्वेश्चन है, नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र में प्रयुक्त मुख्य ईंधन कौन सा होता है? बताइए, नाभिकीय ऊर्जा जो संयंत्र होते हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट में किसका इस्तेमाल किया जाता है? सही ऑप्शन होगा यूरेनियम 235 का हम लोग इस्तेमाल करते हैं नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र के रूप में। अगर आपसे एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछता है यूरेनियम का कौन सा समस्थानिक प्रकृति में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, तो यूरेनियम 238 को आप लोग सही कीजिएगा। लेकिन अगर नाभिकीय संयंत्र या फिर परमाणु रिएक्टर की बात करता है तो आप लोग 235 को सही कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए आठवां क्वेश्चन है, परमाणु द्रव्यमान को मापने के लिए मानक संदर्भ के रूप में किस समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? किसके समस्थानिक का उपयोग किया जाता है? कार्बन के, कार्बन 13 के, कार्बन 12 के, कार्बन 14 के।
सही उत्तर होगा पहला विकल्प। कार्बन 12 का इस्तेमाल हम लोग परमाणु द्रव्यमान को मापने के लिए कार्बन 12 को एक मानक के रूप में मानते हैं। देखिए नौवां नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोग के लिए। एक तनु फेरस सल्फेट विलयन को अम्लीय पोटेशियम परमैंगनेट के विलयन वाले बीकर में धीरे धीरे मिलाया गया। विलयन का हल्का बैंगनी रंग फीका हो जाता है, अंत में गायब हो जाता है। प्रेक्षण के लिए कौन सा सही स्पष्टीकरण है? ठीक है, आप लोग भी करने का प्रयास कीजिए, हम भी आपको करके बताते हैं कि ये कहना क्या चाह रहा है। देखिए फेरस सल्फेट आपको दिया गया, तो एफई एसओ फोर लिख लीजिए यहां पर, प्लस अब क्या कह रहा है, अम्लीय पोटेशियम परमैंगनेट, तो पोटेशियम परमैंगनेट लिख लीजिए, के एम एन फोर लिख लीजिए, ये परमैंगनेट हो गया, लेकिन अम्लीय कह रहा है तो आप लोग किसका मिला लेंगे यहां पर, H two S O four को मिला लीजिएगा। अब जो रिएक्शन होती है वो कौन सी रिएक्शन होकर क्या बनता है, F E two S O four का होल थ्राइस। यहां पर ये फेरस सल्फेट था, आगे क्या बन जाता है, ये फेरिक सल्फेट बन जाता है। फेरस सल्फेट में प्लस टू होता है, फेरस की संयोजकता जो होती है प्लस टू होती है, वहीं पर फेरिक सल्फेट में प्लस तीन होती है फेरस की संयोजकता। इसके बाद बात करते हैं अगला क्या प्रोडक्ट बनेगा आपका, के टू एस ओ फोर बनेगा, के टू एस ओ फोर बनेगा, नेक्स्ट बनेगा M N S O four, M N S O four और पानी निकल जाएगा। तो आपको मुख्य रूप से जो ध्यान रखना है, फेरस सल्फेट से फेरिक सल्फेट हो गया। फेरस की पहले ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू थी, अभी जो फेरस, फेरिक की ऑक्सीडेशन नंबर है वो प्लस तीन हो गई है, मतलब कि बढ़ोतरी हो रही है। तो के के एम एन फोर ने मतलब कि पोटेशियम परमैंगनेट ने किसका काम किया, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम किया, क्योंकि फेरस सल्फेट की जो आपकी ऑक्सीडेशन नंबर थी वो बढ़ गई और ऑक्सीजन जुड़ गया उसके साथ में, इसलिए वो ऑक्सीडाइज हुआ। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, सी वाला विकल्प सही होगा। पोटेशियम परमैंगनेट एक ऑक्सीकारक अभिकर्मक है, ये फेरस सल्फेट का ऑक्सीकरण कर दिया, ठीक है, तो सही ऑप्शन होगा सी वाला विकल्प, इसका सही ऑप्शन होगा। देखिए दसवां नंबर क्वेश्चन है, sodium hydroxide, baking soda, washing soda निम्नलिखित में से किस लवण के इस्तेमाल से बनाए जाते हैं? चार ऑप्शन आपके पास में है, सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH, baking soda जो आपका खाने वाला सोडा होता है सोडियम बाइकार्बोनेट, इसके बाद washing soda sodium carbonate Na2CO3, इसमें किस लवण का इस्तेमाल किया जाता है? तो सब में आप देख रहे हैं यहां पर सोडियम आ रहा है, तो सोडियम के क्लोराइड लवण का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। डी वाले ऑप्शन में आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, इसका डी वाला विकल्प जो होगा वो सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, समसूत्र गुणसूत्र क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक्स क्रोमोसोम को कहते हैं समसूत्र गुणसूत्र, ऑटोसोम्स को कहते हैं समधर्मी गुणसूत्र को, या फिर वाई क्रोमोसोम को कहते हैं।
सही ऑप्शन होगा इसका बी वाला ऑप्शन। समरूप गुणसूत्र जो होते हैं मादा और जन में एक रूप से जो पाए जाते हैं वो ऑटोसोम्स कहलाते हैं। इसके बाद जो सेक्स हार्मोन्स होते हैं वो हेट्रोजेनस होते हैं, वो मादा में अलग होते हैं और जेंट्स में अलग होते हैं। तो ऑटोसोम्स जो मादा और पुरुष में एक समान होते हैं उसे हम लोग समरूप गुणसूत्र के रूप से जानते हैं। देखिए बारह नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य में हाइपरमेट्रोपिया को ठीक करने के लिए किस लेंस का इस्तेमाल किया जाता है? चार ऑप्शन है, अवतल, प्रोग्रेसिव, उत्तल या फिर बाईफोकल। सही ऑप्शन होगा सी वाला ऑप्शन। हाइपरमेट्रोपिया अगर आपको हो गया तो आप उत्तल लेंस का इस्तेमाल करेंगे। उत्तल लेंस में नजदीक की वस्तुएं आपको नहीं दिखती हैं, दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखती हैं, तो आपको हाइपरमेट्रोपिया रोग हो गया। ऐसा कब होता है? 30 साल से प्लस वालों को पहले होता था, अभी तो जल्दी होने लगा है। पहले जब आप थोड़ा एज के हो जाते थे फिर आपको उत्तल लेंस का चश्मा लगता था। जो स्टूडेंट होते हैं उन्हें अवतल लेंस का चश्मा लगता है और उन्हें मायोपिया नामक रोग होता है, उन्हें दूर की वस्तुएं नहीं दिखाई पड़ती है, जैसे कि उन्हें ब्लैक बोर्ड नहीं दिखाई पड़ता है। वहीं पर बात करेंगे हाइपरमेट्रोपिया में, उसमें आपको उत्तल लेंस का चश्मा लगता है। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, किसी चालक का प्रतिरोध किसके अनुक्रमानुपाती होता है? डायरेक्टरी प्रोपोर्शन किसके होता है? लंबाई के, अनुकृष्ट काट के क्षेत्रफल के, मोटाई के, या फिर इनमें से सभी? आपको क्या सही लग रहा है? इसका सही ऑप्शन होगा बी ऑप्शन, लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है। जो आर होता है आर प्रोपोर्शनल टू रो के होता है, आर प्रोपोर्शनल टू एल के होता है, R proportional to one by A के होता है। तो आपसे अगर पूछता व्युत्क्रमानुपाती तो अनुकृष्ट काट के क्षेत्रफल सही होता, लेकिन आपसे अनुक्रमानुपाती पूछा है, मतलब कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल पूछा है, पूछा है तो लंबाई सही होगा और रो सही हो सकता था। अगर आपसे व्युत्क्रमानुपाती पूछता तो फिर आप लोग अनुकृष्ट काट का क्षेत्रफल सही करते हैं। अभी तो बी ऑप्शन सही है इसका। चौदह नंबर क्वेश्चन है, भारतीय सर्जरी का जनक किसे माना जाता है? चार ऑप्शन है, सुश्रुत, चरक, अत्रेय या फिर वाग्भट्ट। भारतीय सर्जरी का जनक जो माना जाता है वो सुश्रुत को माना जाता है। इनके गुरु का नाम क्या था? आप लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। इन्होंने मोतियाबिंद का इलाज, जो आपके जितने भी इलाज पहले से अभी हो रहे हैं, वो सबको अपनी सुश्रुत संहिता में प्रदर्शित कर दिया था, जो कि हमें लगता है अभी चोरी हो चुकी है। तो भारतीय सर्जरी का जो जनक माना जाता है वो सुश्रुत को माना जाता है। अगर आपको कुछ लोगों को उसके गुरु का नाम मालूम हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आज का देखिए हमारा पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, रात में पेड़ के नीचे क्यों नहीं सोना चाहिए? क्योंकि उसमें क्या होता है, नाइट्रोजन निकलता है, कार्बन मोनोडाइऑक्साइड निकलती है, मोनोऑक्साइड निकलती है, या फिर ऑक्सीजन निकलता है, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं। पेड़ों के नीचे रात में नहीं सोना चाहिए, क्योंकि रात में क्या करते हैं, कार्बन डाई गैस निकालते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालते हैं। और हम भी लोग कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालते हैं। अगर पेड़ ऑक्सीजन गैस निकाल रहे हैं तो हमें ऑक्सीजन की आवश्यकता है, हमें ऑक्सीजन चाहिए तो हम ऑक्सीजन के पास में रहेंगे। लेकिन जहां पर हमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलेगी वहां पर हम लोग रात में रहेंगे तो हमें समस्या हो सकती है, इसलिए रातों में पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए।
जैसे आपने देखा होगा जब दिन के समय में होता है तो पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। तो प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन गैस निकलती है। खाना बनाते हैं जब तो ऑक्सीजन गैस निकलती है। आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आ सकता है कि पेड़ कैसा श्वसन करते हैं, श्वसन में कौन सी गैस इस्तेमाल करते हैं, तो श्वसन में वो भी ऑक्सीजन गैस ही लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकालते हैं मानव की तरह में। लेकिन जब भी वो अपने प्रकाश संश्लेषण क्रिया करते हैं, फिर खाना बनाने की प्रक्रिया करते हैं, वहां पर वो उल्टी प्रक्रिया करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेते हैं और ऑक्सीजन गैस निकालते हैं। तो रात में तो खाना बना नहीं सकते क्योंकि रात में सूर्य का प्रकाश नहीं मिलता है, इसलिए रात में वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस ही निकालते हैं। डी वाला ऑप्शन सही विकल्प होगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिध्वनि को कम करने के लिए प्रयुक्त ध्वनि शोषक सामग्री का एक उदाहरण है? बताइए। ध्वनि शोषक सामग्री, अगर आप एक कमरे में बैठे हुए हैं, आपके मालूम चल रहा है कि ध्वनि बाहर जा रही है, तो आप किसका इस्तेमाल करेंगे कि आपका ध्वनि कमरे के बाहर ना जाए और कमरे में जो आपका इको हो रहा है, मतलब जो प्रतिध्वनि हो रही है, जो गूंज हो रही है, उसको कम करने के लिए आप लोग संपीड़ित फाइबर बोर्ड्स लगा सकते हैं अपनी ध्वनि शोषक सामग्री के रूप में। इसमें छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, आपकी जो आपने ध्वनि बोली और जो दीवारों से टकरा करके फिर से आपके पास नहीं आएगी, ये ध्वनि शोषक सामग्री का कार्य करते हैं फाइबर के बोर्ड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है, कार्बन यौगिकों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कार्बन के जो कंपाउंड बनते हैं उनके लिए आपसे कथन सही पूछा गया है। सही विकल्प होगा दोनों ही विद्युत के कुचालक होते हैं और उनके अणुओं के बीच में प्रबल आकर्षण बल नहीं होता, वो आसानी से टूट सकते हैं। कार्बन के जितने भी आपके यौगिक बनाए जाते हैं। सही ऑप्शन होगा पहला विकल्प सही होगा। देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, हैमर, एनविल और स्टेयरअप नामक हड्डियां शरीर के किस भाग में पाई जाती है? बताइए। चारों ऑप्शन, चारों ऑप्शन को ढंग से देखिए, क्या आप पहचान में आ रही हैं आपको हड्डियों के नाम? सही ऑप्शन होगा बी ऑप्शन, कान की हड्डियों के नाम है जिनके नाम चेंज कर दिए गए। आपने मैलियस, इनकस और स्टेप सुना होगा, लेकिन सही इसका रूप से जो दिया जाता है वो हैमर को कहा जाता है मैलियस, और एनविल को कहा जाता है इनकस, और स्टेरअप को कहा जाता है स्टेप्स। दोनों नामों को याद रखिएगा, तीनों हड्डियों के अलग-अलग दो तीनों नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है कान की? स्टेरअप या फिर स्टेप से कह सकते हैं आप लोग। देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं है? बताइए अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा कौन सा नहीं है? देखिए ग्रंथियां आपकी तीन प्रकार की होती हैं, अंतःस्रावी ग्रंथियां, बाह्यस्रावी ग्रंथियां और जो बीच की ग्रंथियां होती हैं, जो अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों होते हैं उसको मिश्रित ग्रंथियां कहते हैं। तो इसका सही ऑप्शन होगा अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है, मतलब कि बाह्यस्रावी ग्रंथि होगी। लार ग्रंथि, श्वेत ग्रंथि, अश्रु ग्रंथि, ये सभी आपकी बाह्यस्रावी ग्रंथि में गिनी जाती हैं। ये नलिका युक्त ग्रंथियां होती हैं और जितने भी आपकी अंतःस्रावी ग्रंथियां होती हैं वे सारी नलिका विहीन ग्रंथियां होती हैं। तो लार ग्रंथि अंतःस्रावी तंत्र का हिस्सा नहीं है।
बीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कौन सी किसी ध्वनि तरंग के प्रति इकाई समय में किए गए दोलनों की संख्या? बताइए, आयाम, आवृत्ति, आवर्तकाल या फिर तरंग दैर्ध्य। सही ऑप्शन होगा इसका बी वाला विकल्प। प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या को हम लोग आवृत्ति कहते हैं, फ्रीक्वेंसी कहते हैं। तो सही ऑप्शन होगा इसका बी वाला विकल्प। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, विटामिन बी वन को किस नाम से जाना जाता है? नियासिन के नाम से, थायमीन के नाम से, बायोटिन के नाम से या फिर एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से? सही ऑप्शन है इसका बी वाला ऑप्शन, थायमीन के नाम से विटामिन बी वन को जाना जाता है। आप लोग इसको याद कर लीजिएगा। देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है, कान का कौन सा भाग ध्वनि कंपनों को विद्युत संकेतों में बदलता है? कान का कौन सा भाग? सही उत्तर होगा डी वाला विकल्प। कॉर्निया जो होता है वो कान का वह भाग होता है जो ध्वनि कंपनों को विद्युत संकेतों में बदलता है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी वाला विकल्प। देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन है, एक ही तत्व या फिर अलग अलग तत्वों के परमाणुओं के साथ मिलकर के क्या बना सकते हैं? तत्व बना सकते हैं आप, आयन बना सकते हैं, अणु बना सकते हैं, फिर मिश्र धातु बना सकते हैं। सही ऑप्शन होगा इसका सी वाला विकल्प, जो एटम एटम मिलकर के मॉलिक्यूल का निर्माण करते हैं। जैसे एक आपका एटम हो गया सीएल मतलब क्लोरीन हो गया, दूसरा हो गया क्लोरीन जो हो गया, उसी एक ही तत्व के दो तत्व हो गए, दो परमाणुओं को मिला करके दो आप मिला लेंगे एटम्स को तो मॉलिक्यूल बन जाएगा। तो क्लोरीन क्लोरीन मिलाकर के Cl2 बना। Cl2 जो है एक मॉलिक्यूल है, वहीं पर क्लोरीन क्लोरीन जो हमने मिलाया है एक परमाणु का काम करता है, एक एटम का काम करता है, इसलिए सही विकल्प होगा सी वाला विकल्प। देखिए 24 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ चमकदार दिखाई पड़ता है? कार्बन, सल्फर, एल्युमिनियम या फिर कोयला। चमकदार जिसमें चमक होगी ऐसा कौन सा होगा? देखिए चमक जो होती है वो धातुओं में होती है। अब धातु को आप लोग पहचान लीजिए, कार्बन एक अधातु के रूप में गिना जाता है, सल्फर भी अधातु में आता है, एल्युमिनियम धातु में आता है। तो एल्युमिनियम जो होगा इसका सही ऑप्शन होगा। धातु में चमक होती है और एल्युमिनियम एक धातु है, सही ऑप्शन होगा सी वाला विकल्प। देखिए 25 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का सबसे लंबा विषैला सांप है? देखिए आपसे अगर विषैले की बात करेगा तो आप लोग अलग सही कीजिएगा, अगर वहीं पर आपसे बात करता है जो विषैला नहीं है सबसे लंबा की बात करेगा तो आप लोग अजगर या पाइथन को सही कीजिएगा। सबसे लंबा सांप होगा अजगर या पाइथन, लेकिन दुनिया का सबसे लंबा विषैला सांप अगर आप आपसे पूछेगा तो किंग कोबरा को सही कीजिएगा। ऐसा डसता है कि आदमी जल्दी बच नहीं पाता है किंग कोबरा अगर आपको काट लिया है तो, तो बहुत ही विषैला सांप होता है ये। देखिए 26 नंबर क्वेश्चन है, वह रासायनिक प्रक्रिया जिसमें जिसके द्वारा ग्लूकोज को अवायवीय रूप से तोड़ा जाता है वो क्या कहलाती है? अवायवीय मतलब होता है इसमें वहां पर कार जहां पर ऑक्सीजन की मात्रा बिल्कुल से ना पहुंचे, अवायवीय मतलब वायु हो नहीं पर, ऐसा कौन सा होगा? ऊर्ध्वपातन, निस्सादन, किण्वन या फिर आसवन।
सही ऑप्शन होगा किंडवन। किंडवन ऐसी प्रक्रिया है जो ग्लूकोज को अवायवीय रूप से तोड़ देता है, तो सही ऑप्शन होगा सी वाला विकल्प। देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, बताइए जिप्सम का रासायनिक सूत्र। देखिए जिप्सम आता है और प्लास्टर ऑफ पेरिस आता है, इन दोनों को आप लोग याद कर लीजिएगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस में क्या होता है, जो हाइड्रोजन के जो पानी के अणुओं की संख्या होती है उसमें कमी की जाती है। देखिए इसका सही ऑप्शन होगा जिप्सम का रासायनिक सूत्र है कैल्शियम सल्फेट और यहाँ पर टू एच टू ओ होते हैं। और वहीं पर बात करेंगे प्लास्टर ऑफ पेरिस की, तो C A S O four into half H two O, जो पानी होता है उसकी मात्रा जो होती है वो कम हो जाती है। और इसी टू को आपके एग्जाम में इस टू को आगे की ओर ले जाता है, तो two C A S O four into H two O, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस है। और जिप्सम का फार्मूला क्या है, कैल्शियम सल्फेट और टू एच टू ओ। इन दोनों चीजों को आप लोग याद करिएगा, डी वाला विकल्प सही उत्तर होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्याज एक क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको, फल है, जड़ है, बीज है, कंद है। जो लास्ट वाला हमने सीरीज आपको कराई थी उसमें लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा था, काफी लोगों ने सही उत्तर दिया। इसका सही उत्तर होगा एक कंद है। कंद में भी क्या है, सल्क कंद के रूप में प्याज गिना जाता है। डी वाला विकल्प जो होगा इसका सही उत्तर होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीलिंग फैन और साइकिल के हब और धुरी के बीच में घर्षण को कम करने के लिए किस मशीन पुर्जे का इस्तेमाल किया जाता है? बाल वेरिंग का, स्प्रिंग का, नट का, बोल्ट का। बताइए सीलिंग फैन जो आपके ऊपर जो फैन लगा होता है जिससे आप हवा लेते हैं, साइकिल के हब जो आपकी साइकिल का जो पहिया होता है उसके बीच में एक मशीन पुर्जे का इस्तेमाल करते हैं ताकि बार बार वो घूम रहा है तो घूम करके कहीं वो खराब ना हो जाए, इसलिए किसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं? तो सही ऑप्शन होगा बाल वीरिंग का इस्तेमाल करते हैं। ए वाला विकल्प जो होगा इसका सही उत्तर होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये है बाल वीरिंग। आपने साइकिल अगर देखी होगी, जहां पर भी साइकिल बनती होगी, छोटे छोटे जो इसके गोले होते हैं वो पड़े होते हैं, आप लोग उन्हें खेला भी करते होंगे बचपन में। तो यही होती है बाल वेरिंग जो कि साइकिल और हब और धुरी के बीच में लगाई जाती है। ये घर्षण को कम करती है ताकि जो हमारा पहिया है वो जल्दी से खराब ना हो, रिम खराब ना हो, इसलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए हमारा तीस नंबर क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, मानव की आंख निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर काम करती है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, बताइए मानव की जो आंख होती है किस सिद्धांत पर कार्य करती है? सही ऑप्शन हो गया इसका बी वाला विकल्प, प्रकाश के अपवर्तन पर काम करती है मानव की आंख। ये हमारे तीस प्रश्नों की सीरीज थी। हमारा पहला प्रश्न है, कील की नोक नुकीली क्यों होती है? नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऊपर आपको इंग्लिश में लिखा मिल जाएगा, नीचे आपको हिंदी में, जिसमें आपको समझ में आता है उसमें आप लोग उत्तर देने का प्रयास कीजिएगा। एक बार आप लोग तीन से चार सेकंड में एक प्रयास कर सकते हैं क्या आप इसको सही कर पा रहे हैं। देखिए आपने कील की नोक देखी होगी, जो आगे का हिस्सा होता है वो पतला होता है। पतला इसलिए होता है, मान लीजिए आप कील को दीवार पर ठोक रहे हैं तो फोर्स तो लगा ही रहे हैं, फोर्स लगाने पर दाब भी अधिक लगना चाहिए, इसलिए जो एरिया होता है, आगे का एरिया होता है वो कम किया जाता है। P बराबर एफ बाई ए होता है। ए क्या होता है? एरिया होता है। जितना एरिया कम रखेंगे फिर फोर्स लगाएंगे तो दाब अधिक लगेगा। तो कौन सा उत्तर सही होगा? इसका बी वाला विकल्प जो होगा वो सही होगा। अपेक्षाकृत छोटे क्षेत्र पर लगने वाला बल जो होता है अधिक दाब डालता है, इसलिए इसका बी ऑप्शन जो होगा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए हमारा दूसरा प्रश्न है। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और कीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अंतःपरजीवी का एक उदाहरण है? देखिए अंतःपरजीवी वे परजीवी होते हैं जो शरीर के अंदर जो होते हैं आश्रित होते हैं। परजीवी दो प्रकार के होते हैं, एक अंतःपरजीवी एक बाह्य परजीवी। बाह्य परजीवी होते हैं जो शरीर के बाह्य भाग पर डिपेंड करते हैं। परजीवी मतलब दूसरे पर आश्रित होना। शरीर की जू जो होगी वो आपके बाहरी हिस्से पर लगेगी और आपके शरीर में खून चूसने का काम करेगी, जो परजीवी के रूप में कार्य करेगा, बाह्य परजीवी के रूप में। सिर पर जो भी होगी बाह्यतम रूप से लगेगी, किलनी भी शरीर के बाहरी रूप से लगती है। लेकिन फीता व फीताकृमि जो टेप वार्म होता है वो शरीर के अंदर आंतों पर एक आपका अंतःपरजीवी का कार्य करता है, जो धीरे धीरे बढ़ता चला जाता है फीते की तरह, और आपका पाचन सिस्टम जो होता है पूरा डैमेज कर देता है। इसलिए सही ऑप्शन कौन सा होगा? डी ऑप्शन जो होगा, एक अंतःपरजीवी, बाकी तीनों जो उदाहरण में आपके लिखे गए हैं वो बाह्य परजीवी के उदाहरण आपको लिखे गए हैं। आज का देखिए हमारा तीसरा नंबर क्वेश्चन है, एड्स का विषाणु शरीर में किसको नष्ट कर देता है? परिसंचरण तंत्र को, प्रतिरक्षा तंत्र को, लाल रक्त कणिकाओं को या फिर यकृत को? इसका सही उत्तर होगा बी वाला विकल्प, प्रतिरक्षा तंत्र को। एड्स का विषाणु जो होता है शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र को नष्ट कर देता है। रोगों से लड़ने की जो क्षमता आपके शरीर के अंदर डेवलप होती है उसको खत्म कर देता है। कोई भी वायरस या फिर जीवाणु अगर आपके ऊपर आक्रमण करता है तो जो शरीर में रोग प्रतिरोधक की क्षमता होती है, रोगों से लड़ने की क्षमता होती है, उसको नष्ट कर देता है। इसलिए आपको बीमारियां जल्दी होने लगती हैं और जल्दी बीमारियां होंगी तो धीरे धीरे करके एड्स का विषाणु जो होगा पूरे शरीर में फैल जाएगा और आपको धीरे धीरे मृत्यु के कगार पर खड़ा कर देगा। इसलिए सही ऑप्शन जो होगा वो बी वाला ऑप्शन होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बैक्टीरिया जिस प्रकार से विघटन से संबंधित है उसी प्रकार से खमीर किससे संबंधित होगा? खमीर मतलब होता है ईस्ट, ईस्ट किससे संबंधित होगा? चलिए प्रयास कीजिए एक बार सही करने का। इसका सही ऑप्शन होगा सी वाला विकल्प। जो खमीर होता है किण्वन के द्वारा आगे बढ़ता है और जीवाणु विघटन के द्वारा अपने आगे बढ़ाते हैं। तो सही ऑप्शन क्या होगा? किण्वन। ठीक है, खमीर किण्वन से संबंधित है, जीवाणु विघटन से संबंधित है। आज का देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन है, पानी में सूर्य के प्रकाश के अभाव में उगने वाले पौधों को क्या कहा जाता है? पानी में उगते हैं और सूर्य का प्रकाश नहीं पड़ता है तब ये पौधे क्या कहलाएंगे? विकल्पों में से सभी, शैवाल, झाड़ी या फिर कवक। सही उत्तर होगा कवक। कवक जो होते हैं उसमें क्लोरोफिल नहीं होता है, क्लोरोफिल नहीं होता है तो वह भोजन नहीं बना पाते हैं, भोजन नहीं पा-, बना पाते हैं, पानी के अंदर रहते हैं तो सूर्य का प्रकाश भी नहीं पड़ पाता है, इसलिए जो फंगस होता है वो आपका सही उत्तर होगा।
फंगस मतलब कवक के अंदर अध्ययन को क्या कहा जाता है? कवकों को अध्ययन को कहा जाता है माइकोलॉजी। याद रखिएगा, कवकों का अध्ययन को माइकोलॉजी कहा जाता है। देखिए, शैवाल जो होता है वो खाना अपना स्वयं बनाता है, उसके पास आपने देखा होगा शैवाल हरे रंग का होता है, तो शैवाल के अलग अलग कलर भी होते हैं, तो अपना खाना स्वयं बनाता है, इसलिए उसको सूरज का डिपेंड होना पड़ेगा। सिर्फ एक ही विकल्प इसमें सही है, कवक। कवक सूर्य के अभाव में, सूर्य का प्रकाश जहां पर नहीं पड़ रहा है वहां पर कवक की उत्पत्ति होती है। डी वाला ऑप्शन सही उत्तर होगा। देखिए, छठवां प्रश्न है, एक इकाई धनात्मक आवेश को अनंत से एक बिंदु तक स्थानांतरित करने में किया गया कार्य उस बिंदु पर किसके बराबर होता है? चार ऑप्शन है, विद्युत विभव के, प्रतिरोध के, आवेश के या फिर धारा के। देखिए, V बराबर जो होता है वो W अपान Q होता है। अब क्या कह रहा है, एक एकांक धनात्मक आवेश को, अगर आवेश को आपने एक मान लिया है तो V बराबर W के हो जाएगा। अनंत से एक बिंदु पर स्थानांतरित करने पर किया गया कार्य जो होगा उस बिंदु पर किसके बराबर होगा? W बराबर हो गया है, विद्युत विभव के बराबर हो गया। तो सही ऑप्शन क्या होगा? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ए वाला ऑप्शन जो होगा विद्युत विभव। V बराबर W अपान Q होता है, Q को अनंत से इकाई का आवेश है तो V बराबर W के, इसलिए W बराबर विद्युत विभव के होगा। पहला वाले विकल्प सही उत्तर होगा। देखिए, सातवां नंबर क्वेश्चन है, फुलरीन में कितने कार्बन के परमाणु होते हैं? ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। आपने एलपी का हमने आपको सेट सारे साल करा दिए, सोलह वीडियो जो हमने आपको कराए थे उसमें एलपी के जितने भी आपके हाई लेवल के क्वेश्चन थे वे सारे के सारे सॉल्व करा दिए सॉल्व करा दिए गए थे। अभी आप लोग देख रहे हैं ये आपका आरआरबी जेई 2019 के क्वेश्चन करा रहे हैं, इसमें भी उसी प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे होंगे। जो कार्बन का अपर रूप होता है वो फुलरीन भी होता है, और फुलरीन कार्बन सिक्सटी मतलब कार्बन के सिक्सटी परमाणुओं से मिलकर के फुलरीन बना होता है। तो सही ऑप्शन क्या होगा इसका? डी विकल्प सबसे सही उत्तर होगा। देखिए, आठवां नंबर क्वेश्चन है, केले का खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है? केला आप खाते हैं तो कौन सा हिस्सा केला का खाते हैं? चार ऑप्शन है, ध्यान से देखने का प्रयास कीजिए और बताइए क्या आपको इसमें से सही लग रहा है। इसका सही उत्तर होगा डी वाला विकल्प। अंता फलभित्ति आप खाते हैं और मध्य फलभित्ति केले के अंदर के हिस्से को खाते हैं। तो याद रखिएगा आप लोग, अंता फलभित्ति और मध्य फलभित्ति केले में खाने योग्य हिस्सा होता है। देखिए, नौवां नंबर क्वेश्चन है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अपक्रिया करके क्या उत्पन्न होता है? चार ऑप्शन है, ध्यान से पढ़िए और रिएक्शन करने का प्रयास कीजिए। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है सी ए ओ एच का होल ट्वाइज हो गया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, इसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया करा है तो क्या बनेगा? देखिए, लवण और जल दोनों बनेंगे। इसका जो पहला वाला ऑप्शन होगा वो सही ऑप्शन होगा।
CaCO3 बनेगा और इसके बाद जल बनेगा। तो ये रिएक्शन जाकर संपन्न हो, आपकी संपन्न होगी। CaCO3 एक लवण हो जाएगा और H2O जल के रूप में कार्य करेगा। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा? पहला विकल्प जो होगा इसका सही उत्तर होगा। देखिए दसवां नंबर क्वेश्चन है, एथेनोइक एसिड को सामान्यतः क्या कहा जाता है? एथेनोइक जो होता है एक आईयूपीएसी नाम होता है और एसिटिक एसिड जो होता है एक सामान्य रूप से बोले जाने वाला नाम होता है। तो बताइए एथेनोइक एसिड को सामान्यतः क्या कहा जाता है? तो सही ऑप्शन होगा एसिटिक एसिड कहा जाएगा। एसिटिक एसिड का फार्मूला भी आपसे पूछा जा सकता है, C S three C O O H, ये होता है एसिटिक एसिड का फार्मूला, जिसे हम लोग सिरका भी कहते हैं। तो ये क्या है आपका? एथेनोइक एसिड है, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, किसी तत्व के परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या इसके किसके बराबर होती है? तुल्यांकी भार के, परमाणु भार के, इलेक्ट्रॉन बंधुता के या फिर परमाणु क्रमांक के? सही उत्तर होगा डी वाला विकल्प जो होगा। मान लीजिए कार्बन का जो परमाणु क्रमांक होता है वो सिक्स होता है, तो कार्बन का अगर परमाणु क्रमांक सिक्स है तो उसमें प्रोटॉनों की संख्या भी जो होगी वो सिक्स ही होगी, इसलिए जो विकल्प सही है वो डी वाला विकल्प सही है। देखिए बारह नंबर क्वेश्चन है, जब किसी समीकरण के दोनों ओर प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या समान हो जाती है तो यह क्या कहलाता है? चार ऑप्शन है, स्केलेटल समीकरण, संतुलित समीकरण, असंतुलित समीकरण या फिर मिश्रित समीकरण। ठीक है, देखिए मान लीजिए अमोनिया आप बना रहे हैं, N two plus H two equals to ammonia बन गया, अमोनिया एन एच थ्री बन गया। ठीक है, अभी आप यहां पर क्या देख रहे हैं, एन मतलब नाइट्रोजन जो है यहां पर दो है, नाइट्रोजन के परमाणुओं की संख्या दो है, लेकिन जो हमारा बना जाकर के तत्व अमोनिया बना है उसमें क्या हो रहा है, एन हमारा एक ही है। तो क्या करिए आप लोग, अमोनिया में आगे के अमोनिया में टू लगा दीजिए। अब आप सभी देखेंगे नाइट्रोजन के टू हो गए हैं, लेकिन हाइड्रोजन के तीन दूना छह हो गए, तीन पहले थे, दो आपने आगे लगा दी तो मल्टीपल हो जाएगा, छह हाइड्रोजन हो गए। तो हाइड्रोजन अभी सेम नहीं है, तो हाइड्रोजन को छह करने के लिए यहाँ पर तीन आप यहाँ पर मल्टीपल करना पड़ेगा, तभी तीन दूना छह हाइड्रोजन होंगे। अभी देखिए छह हाइड्रोजन हो गए हैं, दो नाइट्रोजन है, इधर भी जाकर के देखिए दो नाइट्रोजन है और छह हाइड्रोजन है। तो एक संतुलित समीकरण जाकर के बना है, प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की संख्या समान हो गई है। तो सही ऑप्शन क्या होगा, सी वाला विकल्प जो होगा इसका सही ऑप्शन होगा। एक हम संतुलित समीकरण को बना रहे थे। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, स्वाद को परखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तंत्रिका उत्तरदायी है? स्वाद को आप परख रहे हैं तो कौन सी तंत्रिका आपके लिए जरूरी होगी? अगर आप स्वाद को परखना चाहते हैं तो सी वाला ऑप्शन आपको देखकर ही मालूम चलना चाहिए। जिह्वा ग्रसनी तंत्रिका जो होती है वो स्वाद को, स्वाद को परखने का काम करती है, स्वाद को जानने का काम करती है। कौन सा जो भाग है जो मीठा को करता है, कौन सा खट्टा को, कौन सा कड़ू को, ये सबको स्वाद को परखने का काम होता है जिह्वा ग्रसनी तंत्रिका को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जीवाश्म ईंधन में ब्यूटेन इसका मुख्य घटक होता है? ब्यूटेन जो होता है मुख्य घटक होता है ईंधन तेल में, कोयला में, एलपीजी में, प्राकृतिक गैस में। बताइए ब्यूटेन। एलपीजी जो होती है, जो घरों में आप लोग गैस का इस्तेमाल करते हैं, लिक्विड पेट्रोलियम गैस, इसमें ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होती है। मुख्य रूप से ब्यूटेन जो होता है इसका एक घटक होता है। प्राकृतिक गैस की बात करेंगे, नेचुरल गैस जो आपकी सीएनजी होती है, सीएनजी जो आप कारों और बसों में चलती है सीएनजी, उस प्राकृतिक गैस में हम लोग मीथेन का यूज करते हैं। तो मीथेन का यूज करते हैं प्राकृतिक गैस के रूप में, एलपीजी में हम लोग ब्यूटेन और प्रोपेन का यूज करते हैं। देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, अस्थि मज्जा में मौजूद कौन सा हार्मोन आरबीसी उत्पादन को बढ़ावा देता है? बताइए, आपको मालूम है आरबीसी जो होता है वो अस्थि मज्जा में पैदा होती है, तो कौन सा जो आपका हार्मोन है वो आरबीसी के उत्पादन को बढ़ावा देता है? सही ऑप्शन होगा इसका डी वाला विकल्प, एरिथ्रोपोइटिन जो होता है यही हार्मोन है आरबी आरबीसी के उत्पादन में बढ़ावा देता है, जो कि अस्थि मज्जा में पाया जाता है। आज का देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा टिंडल प्रभाव को दर्शाता है? टिंडल इफेक्ट को कौन दर्शाता है? चार ऑप्शन है, दूध, शर्करा विलयन, लवण विलयन, कॉपर सल्फेट का विलयन। सही उत्तर होगा इसका दूध। दूध एक कोलाइडी विलयन है और टिंडल प्रभाव हमेशा कोलाइडी विलयन पर ही लागू होता है। शर्करा विलयन, लवण विलयन और कॉपर सल्फेट का विलयन, ये सभी एक वास्तविक सलूशन है जिसे हम लोग कहते हैं ट्रू सलूशन। शर्करा मतलब होता है चीनी और लवण मतलब होता है नमक। नमक और पानी और चीनी और पानी, इन दोनों को मिश्रित करेंगे तो आपस में इतने ज्यादा मिल जाते हैं कि उनके कणों का आकार जो होता है वो नगण्य के बराबर हो जाता है, तो एक वास्तविक विलयन कहलाता है। इसी प्रकार कॉपर सल्फेट का विलयन भी होता है। लेकिन जो टिंडल प्रभाव होता है वो कोलाइडी विलयन पर लागू होता है। कोलाइडी विलयन वे विलयन होते हैं जिनका जो आकार, कणों का आकार होता है वो वास्तविक विलयन से थोड़ा से ज्यादा होता है। जैसे आपका दूध हो गया, स्याही हो गई, रक्त हो गया, ये सभी कोलाइडी विलयन में आते हैं। और जो कोलाइडी विलयन होगा वो टिंडल प्रभाव को अवश्य दर्शाएगा, इसलिए सही ऑप्शन जो होगा ए वाला विकल्प। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, वाहनों में लगा निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण वायु प्रदूषण को नियंत्रित करता है? उत्प्रेरक परिवर्तक, कार्बोरेटर, इन्वर्टर या फिर रेडिएटर। बताइए वाहन में लगा कौन सा उपकरण वायु प्रदूषण को नियंत्रित करता है? सही ऑप्शन होगा कैटालिस्टिक कन्वर्टर, जिसे हम लोग उत्प्रेरक परिवर्तक भी कहते हैं। जैसे जो हानिकारक गैसें होती है, जो स, जो गाड़ी से बाहर निकलती है, उनको क्या करता है ये, जो क्या वायु प्रदूषण को नियंत्रित करने का काम करता है। जो गैसें निकल रही हैं वाहनों में से वो आपके जानलेवा भी हो सकती हैं, लेकिन उसको ये कन्वर्ट कर देता है, कैटलिस्ट जो होता है कन्वर्ट कर देता है। अब सिर्फ ये आपको हानि थोड़ी सी पहुंचा सकती हैं, लेकिन आपको इनकी मृत्यु नहीं हो सकती इसमें से। तो सही ऑप्शन होगा पहला वाला विकल्प।
देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, किस तत्व में पूरी तरह से इलेक्ट्रॉन के भरे हुए दो कोष हैं? ठीक है, आपके एग्जाम में तीन कोष भी पूछ सकता है, दो कोष भी पूछ सकता है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आर्गन है, मैग्नीशियम है, कार्बन है और नियान है, ये चार ऑप्शन आपको दिए गए। दो पूरी तरह से कोष भरे होने चाहिए, तो सही ऑप्शन क्या होगा? डी वाला ऑप्शन। नियान जो होता है इसका परमाणु क्रमांक होता है दस, और इसका अगर हम लोग करेंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो दो और आठ, दो सेल होंगी, पहले सेल में दो होंगी, मैक्सिमम पहले सेल में दो ही इलेक्ट्रॉन हो सकते थे, इसने पहले कोष जो है इसका भरा हुआ है। दूसरे कोष में मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन हो सकते थे, इसका दूसरा भी कोष जो है भरा हुआ है और अष्टक के नियम का पालन कर रहा है, इसलिए अक्रिय गैसों में गिना जाएगा। जिसके भी बाह्य कोष में आठ इलेक्ट्रॉन होंगे वो अक्रिय गैसों में गिने जाते हैं, जिसमें एक नियान भी एक अक्रिय गैसों में आती है। इसके दो ही कोष हैं और दो कोष पूरी तरह से भरे हुए हैं। बाकी में आप जाकर के देखेंगे आर्गन में तीन कोष होते हैं, कार्बन में दो और चार होते हैं, मतलब छह जो होता है परमाणु क्रमांक होता है, लेकिन जो दूसरा कोष है वो भरा हुआ नहीं है। मैग्नीशियम की बात करेंगे तो दो आठ दो, जो तीसरा कोष है ये भरा हुआ नहीं है, इसलिए मैग्नीशियम भी इसका सही उत्तर नहीं होगा, सिर्फ डी विकल्प इसका सही उत्तर होगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, पास्कल किसके बराबर होता है? पास्कल सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि पास्कल किसका यूनिट होती है। पास्कल होती है दाब की। अब दाब का फार्मूला आपको मालूम होना चाहिए। अभी हमने पहले ही क्वेश्चन आपको बताया था, P बराबर एफ बाई ए होता है। अब एफ बाई ए होता है मतलब कि फोर्स अपान एरिया होता है। फोर्स की यूनिट क्या होती है? न्यूटन होती है, और एरिया होता है मीटर स्क्वायर। तो न्यूटन अपान मीटर स्क्वायर जहां पर भी लिखा होगा वो सही उत्तर होगा। तो सी वाले विकल्प पर लिखा गया। जल्दी जल्दी में लोग क्या करते हैं, पहला वाला विकल्प को सही करके चल देते हैं। वहां पर ये ये नहीं देखते हैं कि न्यूटन अपान मीटर स्क्वायर होना चाहिए, ये सही उत्तर होता है। प्रति मीटर न्यूटन वर्ग, ये आप हिंदी में लिख सकते हैं या फिर न्यूटन अपान मीटर स्क्वायर इस प्रकार से भी लिखा हुआ मिल सकता है। तो समझने का प्रयास कीजिएगा, जल्दबाजी में क्वेश्चन को गलत मत कीजिएगा। काफी मेहनत से क्वेश्चन तैयार होते हैं और एक एक नंबर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। मैंने पिछले एग्जाम में आपके देखा है, कुछ लोग एक नंबर से, दो नंबर से, तीन नंबर से फाइनल मेरिट में बाहर हुए हैं, इसलिए जल्दबाजी में करने का प्रयास मत कीजिएगा। जो क्वेश्चन नहीं आ रहा है उसको छोड़ दीजिएगा, लेकिन जो आ रहा है उस पर आप लोग अच्छे से फोकस कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। देखिए बीस नंबर क्वेश्चन है, स्थैतिक घर्षण और सर्पी घर्षण की तुलना करना है। आपको बताना है कौन कम है कौन ज्यादा है। स्थैतिक घर्षण और सर्पी घर्षण में तुलना करना है। चारों ऑप्शन को पढ़ लीजिए पहले आप लोग, तीन से चार सेकंड का आपको समय दिया जा रहा है और फिर हम आपको बताना स्टार्ट करते हैं।
सही ऑप्शन होगा इसका ए वाला ऑप्शन। जो सर्पी घर्षण होता है वो स्थैतिक घर्षण से थोड़ा से कम होता है। कम होगा तभी तो सर्पी घर्षण बल जो होगा, आप सांप की तरीके अगर चल रहे हैं, जो सांप होता है, sliding friction is slightly smaller than the static friction. तो स्थैतिक घर्षण जो होता है वो थोड़ा ज्यादा होता है। जैसे आप चल रहे हैं जमीन पर तो स्थैतिक घर्षण है, अगर सांप की तरह लौटते हुए चल रहे हैं तो उसमें क्या होगा, जो घर्षण होगा वो कम लगेगा। और जो आपका एक और होता है लोटनिक घर्षण, उसमें और कम होता है। तो सही ऑप्शन होगा पहला वाला विकल्प। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, जीवाणुओं, जीवाणु जो रेफ्रिजरेटर के अंदर भी घातक विषाक्त पदार्थों को उत्पन्न एवं विकसित कर सकते हैं, वे क्या कहलाते हैं? चार ऑप्शन है। रेफ्रिजरेटर मतलब होता है फ्रिज। फ्रिज के अंदर वैसे देखिए बैक्टीरिया जो होते हैं वो नहीं रहते हैं, लेकिन एक बैक्टीरिया जो है वो फ्रिज के अंदर भी जीवित रहता है, वो कौन सा बैक्टीरिया है आपसे पूछा जा रहा है। इसका सही ऑप्शन होगा सी वाला विकल्प, क्लॉस्ट्रीडियम बाटुलाइनम एक बैक्टीरिया है जो फ्रिज के अंदर भी घातक विषाक्त पैदा कर सकता है और अपने आप को विकसित कर सकता है। तो ये काफी खतरनाक है, जो कि हम लोग सुरक्षित करने के लिए, जीवाणुओं को बचाने के लिए फ्रिज में सामान को रखते हैं। लेकिन अगर ये बैक्टीरिया आपके फ्रिज में पहुंच जाएगा तो वहां पर रखी हुई वस्तुओं को विषाक्त पैदा कर देगा, विष के समान बना देगा और ये विकसित भी होकर के पूरे फ्रिज में फैल सकता है। तो सही ऑप्शन होगा इसका सी वाला विकल्प। देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है, विद्युत संचरण के लिए बनने वाले तार के लिए विशेष रूप से कौन से दो पदार्थ यूज किए जाते हैं? ठीक है, चार ऑप्शन है, ध्यान से पढ़िए। टंगस्टन और मैग्नीज, मैग्नीज और कॉन्स्टेंटन, तांबा, एल्युमिनियम, नाइक्रोम, कॉन्स्टेंटन। इसका सही ऑप्शन होगा बी वाला विकल्प। आपने देखा होगा तांबा की तार आती है, एल्युमिनियम की भी तारें आती हैं। तो विशेष रूप से आपसे पूछा गया था, विशेष रूप से हम लोग तांबा और एल्युमिनियम का, एल्युमिनियम का ही प्रयोग करते हैं। बाकी जो भी ऑप्शन आपको लिखे हुए मिल रहेंगे इनमें भी विद्युत का प्रवाह होता है, लेकिन इनकी तार नहीं बनाई जाती है, क्योंकि ये जो होते हैं क्या होता है इसमें गलनांक और गलनांक जो होता है किसी में उच्च होता है, किसी में निम्न होता है, लेकिन तांबा और एल्युमिनियम जो होते हैं आपको आसानी से उपलब्ध भी हो जाएंगे और आप इनके आसानी से लंबी लंबी तारें बना सकते हैं। सबसे ज्यादा विद्युत का सुचालक जो होता है वो चांदी होता है, लेकिन चांदी इतनी महंगी है कि आप उनके तार नहीं बना सकते हैं। तो याद रखिएगा, इसलिए तांबा और एल्युमिनियम का हम लोग प्रयोग करते हैं। देखिए तेईस नंबर क्वेश्चन है, नाइट्रियम किसका लैटिन नाम है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, सल्फर का, नियान का, नाइट्रोजन का, सोडियम का। देखिए पीरियडिक टेबल में ऐसे बहुत से तत्व रखे गए हैं जिनके नाम, नाम जो है वो लैटिन भाषा से लिए गए हैं। इसी में आपका सोडियम आता है। सोडियम आपने देखा होगा, सोडियम की स्टार्टिंग जो हो रही है एसओ से हो रही है, तो उसका लेकिन नाम जो है एनए रखा गया। तो ये लैटिन भाषा के नाइट्रियम से इसकी उत्पत्ति हुई है, इसलिए इसका नाम एनए रखा गया है। एनए आप देख रहे हैं ना, N A T R I U M है। तो आगे का जो पोर्शन है नाइट्रियम का उसको ले लिया गया और सोडियम का निर्माण किया गया।
ऐसे बहुत से तत्व होंगे, कैलियम हो गया, कैलियम हम लोग पोटेशियम को कहते हैं कैलियम, वैसे पी होना चाहिए था लेकिन के लिखा जाता है। तो बहुत से तत्व हैं, हमने लिस्ट भी आपको बताई थी, इसका सही ऑप्शन होगा डी वाला विकल्प। देखिए 24 नंबर क्वेश्चन है, इथाइल एल्कोहल का उपयोग किस रूप में किया जाता है? स्प्रिट लैम्प के ईंधन के रूप में, एल्कोहल युक्त पेय पदार्थ के रूप में, विलायक के रूप में या फिर इनमें से सभी। इथाइल एल्कोहल एक मिथाइल एल्कोहल होता है, एक इथाइल एल्कोहल। इथाइल एल्कोहल जो होता है वो एल्कोहल के रूप में प्रयोग किया जाता है, स्प्रिट लैम्प में भी और विलायक के रूप में प्रयोग किया जाता है। आप लोग याद रखिएगा, मिथाइल अल्कोहल जो होता है वो एल्कोहल युक्त पेय पदार्थ में नहीं यूज किया जाता। मिथाइल एल्कोहल जो होता है एक विष के रूप में कार्य करता है। अगर आप इसकी ज्यादा मात्रा को पी लेंगे तो पागल हो सकते हैं और उससे ज्यादा पिएंगे तो आपकी मृत्यु भी हो सकती है। हम मिथाइल अल्कोहल की बात करें, इथाइल अल्कोहल जो होता है वो एल्कोहल युक्त मतलब शराब के रूप में आप इसको पी सकते हैं। तो बी वाले विकल्प इसके सही उत्तर होगा, मतलब कि बी नहीं, इसका जो टोटल सभी होंगे स्पिरिट लैम्प के और विलायक और डी ऑप्शन जो होगा वो सभी रूप से इसको सही होंगे, तीनों रूप में ये प्रयोग किया जाता है, इसलिए डी विकल्प इसका सही उत्तर होगा। 25 नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी तार की लंबाई और किसी तार को जोड़ने से दुगनी हो जाती है तो इसके प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ेगा? कम हो जाएगा, आधा हो जाएगा, दुगना हो जाएगा या फिर अप्रभावित रहेगा। हमने पिछले वाले वीडियो में आपको फार्मूला बताया था, आर मतलब कि प्रतिरोध बराबर रो एल बाई ए होता है। एल जो होती है वो लेंथ होती है, अगर आप लेंथ को बढ़ा रहे हैं तो प्रतिरोध भी बढ़ेगा, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू प्रतिरोध जो है आपका लेंथ के बराबर है। तो लेंथ अगर आप दुगनी कर रहे हैं, तार को जोड़ करके लेंथ दुगनी कर रहे हैं, तो जिसका प्रतिरोध जो होगा वो दुगना हो जाएगा, इसलिए सही ऑप्शन होगा इसका सी वाला विकल्प। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए 26 नंबर क्वेश्चन है, बाह्य कर्ण किसे कहते हैं? जो आउटर ईयर होता है उसे किस रूप में जाना जाता है? सही ऑप्शन होगा इसका कर्णपाली। कर्णपाली को हम लोग बाह्य कर्ण के रूप में जानते हैं, मतलब बाहरी कान, आउटर कान के रूप में जानते हैं। देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है, आर्सेनिक सल्फाइड का साल जो होता है किसका उदाहरण होता है? कोलाइडी विलयन का, ठोस विलयन का, या फिर विलयन का, या फिर निलंबन का। सही ऑप्शन होगा इसका ए वाला विकल्प। हमने आपको बताया था कोलाइडी विलयन जो होते हैं उनके कणों का आकार जो होता है वास्तविक विलयन के कणों के आकार से थोड़ा से बड़ा होता है। तो आर्सेनिक सल्फाइड आप लोग याद रखिएगा कोलाइडी विलयन है। रक्त भी एक कोलाइडी विलयन है, स्याही भी एक कोलाइडी विलयन है, दूध भी एक कोलाइडी विलयन है। तो कुछ चीजों अगर आप याद रखेंगे तो एग्जाम में आपकी सही होने की संभावना बहुत ज्यादा है। इसी में आर्सेनिक साल भी आप लोग याद करने का प्रयास कीजिएगा। आज का देखिए 28 नंबर क्वेश्चन है। पिछले वीडियो हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था, काफी लोगों ने सही उत्तर इसका दिया था। श्वेत प्रकाश के सात रंगों में से कांच के प्रिज्म द्वारा प्रकाश के परिक्षेपण के बाद सबसे कम विचलित कौन सा होता है? नारंगी, बैगनी, नीला, लाल, ये चार ऑप्शन थे और इसका सही ऑप्शन होगा डी वाला विकल्प। लाल जो होता है वो कम विचलित होता है। आप प्रिज्म में से कोई श्वेत रंग का मतलब सातों रंग का अगर प्रकाश को गुजारते हैं तो आप देखते होंगे जो विबग्योर बनता है वो नीचे की ओर से बनता है, वी की ओर आप आर देखेंगे तो ऊपर की ओर होता है। आर का विक्षेपण जो होता है वो सबसे कम होता है। वहीं पर बैगनी देखेंगे वो सीधी रेखा जा रही थी, बिल्कुल से नीची हो गई बैगनी, तो बैगनी रंग का जो होता है विचलन जो होता है सबसे ज्यादा होता है। आपसे यहां पर कम पूछा गया था तो कम में लाल को टिक कीजिएगा। इसमें बहुत सी गलतियां होती हैं, बहुत से लोग वायलेट आंसर दे रहे थे, वो ये नहीं समझ रहे थे कि हम आपसे कम पूछ रहे हैं, आपसे ज्यादा नहीं पूछ रहे हैं। अगर ज्यादा विक्षेपित होने की बात करेंगे तो आप लोग बैगनी को सही कीजिएगा। वी विग्योर हमेशा याद रखिए कि नीचे से स्टार्टिंग होती है, वी मतलब होता है वायलेट और वायलेट हमेशा नीचे होगा और नीचे है इसलिए विक्षेपित ज्यादा हुआ है, जो ऊपर होगा विक्षेपित कम होगा, इसलिए डी को सही करने का प्रयास कीजिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके हर एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। देखिए उनतीस नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य में किसकी कमी कारण एनीमिया नामक रोग होता है? विटामिन बी, आयरन, फोलिक अम्ल या फिर विटामिन ए। सही विकल्प होगा इसका विटामिन बी। आयरन जो आ, जो सही विकल्प होगा बी वाला ऑप्शन, मतलब कि आयरन। आयरन जो होता है मनुष्य में एनीमिया की कमी जो होती है आयरन कारण, कारण होती है, इसलिए सही विकल्प जो होगा बी होगा। विटामिन बी नहीं होगा, बी होगा, ध्यान रखिएगा, गलती से विटामिन बी निकला था, लेकिन बी वाला ऑप्शन जो होगा इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आज का देखिए हमारा तीस नंबर क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, ग्राफी पुटुक या फिर ग्राफियन फॉलिकल विशेषता किसमें पाए जाते हैं? स्तनधारियों के वृषण में, मेढक के अंडाशय में, स्तनधारियों के थायराइड में, स्तनधारियों के अंडाशय में। सही उत्तर होगा इसका डी वाला विकल्प, स्तनधारियों के अंडाशय में ग्राफी पुटक या फिर ग्राफियन फॉलिकल जो होती है विशेषता पाए जाते हैं, तो इसका डी वाला ऑप्शन सही होगा। ये बायोलॉजी का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग याद करने का प्रयास कीजिएगा। ये टोटल हमारे 30 प्रश्नों की सीरीज थी। आपको वीडियो कैसा लगा इस बारे में आप लोग कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो जाते जाते एक बार आप लोग लाइक अवश्य कीजिएगा। अगर आपको वीडियो के और भी पार्ट इसी प्रकार आप लोग चाह रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में एक कमेंट करके अवश्य बताया करिए। हमारा प्रयास होता है आपको लगातार हम साइंस के क्वेश्चन दें, जितनी आपकी साइंस मजबूत होगी और भी एग्जाम में आप अच्छा करके आएंगे। हम सिर्फ रेलवे की बात नहीं कर रहे हैं, अगर आपने साइंस हमारे चैनल से पढ़ी है तो आप हर एग्जाम में जाकर के बेहतर करके आएंगे। बहुत से लोगों ने GS पढ़ी है, जीके पढ़ी है, साइंस पढ़ी है, उन्होंने हर एग्जाम में अच्छा किया हुआ है। हमारा प्रयास होता है आपको भिन्न भिन्न प्रकार के क्वेश्चन कराए जाएं और आप इसमें लेवल को समझें किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। मेरी आशा है कि इन तीस, तीस क्वेश्चन में आप लोग 22 से 24 प्रश्न अवश्य सही करने का प्रयास किए होंगे। अगर आप इन 30 प्रश्नों में से 22 से 24 प्रश्न भी सही करते हैं तो आपकी साइंस जो है अच्छी मानी जाएगी। प्रयास करिएगा आप लोग, एक क्वेश्चन मैं आपको देने का प्रयास कर रहा हूं, आप लोग इसको करने का प्रयास कीजिएगा।
चलिए इस प्रश्न का उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में देने का प्रयास कीजिएगा। अगर आपको नहीं आएगा तो नेक्स्ट नेक्स्ट जो वीडियो आएगी आपकी 20 पार्ट की, उसमें आपको इससे स्टार्टिंग करेंगे। अम्ल स्राव किसकी विशेषता होती है? छोटे आंत की, आमाशय की, बड़े आंत की या फिर मुख गुहा की? चार ऑप्शन है, हिंदी इंग्लिश दोनों पे है। नहीं आता है तो नेट पर एक बार खोल लीजिएगा आप लोग, नहीं तो कमेंट बॉक्स में आप लोग देख सकते हैं या फिर अगले वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा।